नमस्कार फ्रेंड्स, edushala में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग स्पीडी का करंट अफेयर देखेंगे। ये वार्षिकांक 2023 है और ये देखिए दिसंबर 2022 से लेकर 1 नवंबर 2023 तक का इसमें करंट अफेयर है। तो इसका पहले ही 2200 प्लस वन लाइनर आपको पहले ही प्रोवाइड किया जा चुका है। आज के वीडियो में हम लोग इसका 812 जो क्वेश्चन है MCQ के रूप में उसको यहाँ कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और इसके आगे वाला अगर एक पेज नंबर 1 से 62 तक आप लोग चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए फिर आज हम लोग वीडियो में क्या देखेंगे, 812 MCQ है उसको आज यहाँ पे हम लोग कंप्लीट करेंगे। ये आपके एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है, तो आप लोग इसको कई बार देख लीजिएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है इसमें प्रतिवर्ष राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय एकता दिवस 31 अक्टूबर को। हाल ही में आयोजित एंथुरियम, एंथुरियम उत्सव जो है किस राज्य का प्रमुख उत्सव है? तो ये मिजोरम का है, ठीक है, मिजोरम का ये उत्सव है। संयुक्त सैन्य अभ्यास हरिमौ शक्ति 2023 भारत और किस देश के बीच मेघालय स्थित उमरोई छावनी में किया गया? तो ये मलेशिया, ठीक है, मलेशिया में किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में चुनाव आयोग ने किसे अपना राष्ट्रीय आइकन नियुक्त किया है? तो ये राजकुमार राव को, राजकुमार राव को नियुक्त किया है। जम्मू कश्मीर में रह रहे वो अवैध विदेशियों की जानकारी के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया है? तो ये आर के गोयल के अध्यक्षता में। देश का पहला नौसेना सौर संग्रहालय किस राज्य में बनाया जाएगा? तो ये, ये उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में बनाया जाएगा। विद्या समीक्षा सॉफ्टवेयर सागर से सारांश किसने विकसित किया है? ठीक है, तो ये किया है, किसने विकसित किया है? देखते हैं इसको, सीबीएसई ने विकसित किया है। क्या है? सागर से सारांश सॉफ्टवेयर है। हाल ही में किस देश ने भारत को मुक्त पर्यटक वीजा प्रदान किया है? तो ये हो जाएगा आपका श्रीलंका, ठीक है, श्रीलंका। आईक्यू एयर के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो ये बीजिंग है, बीजिंग। जूनिपर वृक्ष को किस केंद्र शासित प्रदेश का राज्य वृक्ष घोषित किया गया है? तो ये लद्दाख, ठीक है, लद्दाख हो जाएगा। हाल ही में यूनाइटेड स्टेट्स ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता है? तो ये जीता है मैक्स वर्स्टापन ने। हाल ही में किस शहर में भारत का पहला नैनो लिक्विड डीएपी फर्टिलाइजर, ठीक है, नैनो, भारत का पहला nano liquid DAP fertiliser plant शुरू किया गया है? तो डाई अमोनियम फॉस्फेट इसका फुल फॉर्म है। तो ये कहाँ पे किया गया है? ये हो जाएगा आपका गांधीनगर गुजरात में। गांधीनगर गुजरात। किस कंपनी द्वारा ऑनलाइन स्कैम से बचने के लिए हाल ही में डीजी कवच लॉन्च किया गया है? तो ये गूगल। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? ये गोवा में। हाल ही में मिलिट्री हॉस्पिटल सर्विस की पहली महिला महानिदेशक ये बन गई हैं साधना सक्सेना नायर। साधना सक्सेना नायर। यूएन में भारत के नए राजदूत कौन नियुक्त हुए हैं? ये अरिंदम बागची, अरिंदम बागची हुए हैं। ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पे है? तो ये चौंसठवें स्थान पे है भारत। किस पुरुष क्रिकेटर को सितंबर 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? ये आपका हो जाएगा शुभमन गिल। शुभमन गिल। प्रतिवर्ष 15 अक्टूबर को दुनिया भर में किस महापुरुष के जन्मदिन पर विश्व छात्र विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है? तो ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के जन्म पे। यूरोपीय संसद ने किसे सखारोव पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये जीना महसा आमनी को। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान है? एक सौ ग्यारहवां स्थान मिला है। चर्चित उत्सव नादा हब्बा हाल ही में किस राज्य में मनाया गया? नाबा नादा, ठीक है, नादा हब्बा है, तो ये मनाया गया है आपका कर्नाटक में। क्लॉडिया गोल्डिंग को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? ये 2023 का, तो ये हो जाएगा आपका अर्थशास्त्र में मिला है इनको, ठीक है, अर्थशास्त्र में। राजस्थान में तीन नए जिले मालपुरा, सुजानगढ़, कुचामन बनाने की घोषणा के साथ ही राज्य में जिलों की संख्या कितनी अब हो जाएगी? ये तिरपन हो गई है। Mazagon dock shipyard ship builders, Mazagon dock ship builders limited के द्वारा विकसित विध्वंसक जहाज, इसका नाम है इम्फाल। इम्फाल को किस प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया है? तो ये प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी के तहत बनाया गया है, बी है इसका आंसर। एशियन गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? 107 पदक कुल जीते हैं। 8 अक्टूबर को भारतीय वायुसेना ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो ये इक्यानवे, ठीक है, इक्यानवेवा दिवस मनाया जा है। किस देश के लेखक जॉन ओलाव फॉस को साहित्य के क्षेत्र में वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार मिला है? तो ये हो जाएगा नॉर्वे के हैं ये। हाल ही में मौगी जी बावेंडी, लुइस ई ब्रश और अलेक्सी आई एकिमो, ये तीन लोग हैं, ये एक नाम है मौगी जी बावेंडी और लुइस ई ब्रश और एलेक्सी आई एकिमो को, इनको किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? 2023 का इनको मिला है। तो इनको मिला है रसायन के क्षेत्र में, रसायन के क्षेत्र में। कनाडा इंडिया फाउंडेशन द्वारा ग्लोबल इंडियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है और ये प्रथम महिला बन गई हैं? तो ये कौन है? ये आपकी सुधा मूर्ति, ठीक है, सुधा मूर्ति हैं। ये कनाडा इंडिया फाउंडेशन द्वारा ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित होने वाली प्रथम महिला हैं। किस पुरुष फुटबॉल टीम ने सैफ अंडर नाइनटीन चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो ये भारत ने जीता है, ठीक है, भारत ने। कैटालिन कारिको और डू विस्मैन को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो ये आपका हो जाएगा चिकित्सा के क्षेत्र में। हाल ही में वैज्ञानिकों ने दुनिया के आठवें महाद्वीप का नक्शा जारी किया है, इसका नाम क्या है? ठीक है, इसका नाम है जीलैंडिया, जीलैंडिया। हाल ही में किस देश की क्रिकेट टीम टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में 300 प्लस स्कोर करने वाली पहली टीम बन गई है? तो यह आपका हो जाएगा नेपाल हो जाएगा। उड़ीसा विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बन गई हैं? ये प्रमीला मलिक बनी हैं। वीरांगना दुर्गावती भारत का कौन सा टाइगर रिजर्व है? तो ये चौवनवा टाइगर रिजर्व बना है। इंडियन मोटरसाइकिल ग्रैंड प्रिक्स जीतने वाले प्रथम रेसर कौन बन गए हैं? तो ये मार्को बेजे बन गए हैं, मार्को बेजेची। केंद्रीय कैबिनेट ने किस देश के साथ सेमीकंडक्टर सप्लाई चैन पार्टनरशिप के लिए सहयोग ज्ञापन को मंजूरी दिया है? तो ये जापान के साथ। एशियाई पैरा खेलों के पुरुष डिस्कस थ्रो में किस भारतीय ने स्वर्ण पदक जीता है? नीरज यादव ने जीता है। बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान हामून को किस देश द्वारा नाम दिया गया है? हामून, तो ये नाम दिया गया है ईरान के द्वारा। किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी और नवाचार पदक से सम्मानित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा Ashok Gadgil. Abu Dhabi Masters badminton 2023 महिला एकल का खिताब किस भारतीय खिलाड़ी ने जीता है? तो ये जीता है उन्नति हुड्डा ने। सैंतीसवां राष्ट्रीय खेलों का पहला स्वर्ण पदक किस राज्य की महिला बैडमिंटन टीम ने जीता है? तो ये असम की हैं। एशियाई पैरा गेम्स 2022 में पुरुषों के हाई जंप टी 63 इवेंट में स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो ये जीता है शैलेश कुमार। ऑपरेशन चक्र टू किस केंद्रीय एजेंसी द्वारा चलाया गया है? तो ये सीबीआई के द्वारा चलाया गया है। हाल ही में गोल्डन पीकॉक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आईसी लिमिटेड को सम्मानित किया गया है। भारत की पहली रीजनल रैपिड को क्या नाम दिया गया है? ये नमो भारत, नमो भारत। इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज छब्बीस हजार रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं? तो ये विराट कोहली बन गए हैं। पंजाब सरकार ने राज्य को पूरी तरह से नशा मुक्त बनाने के लिए कौन सी पहल शुरू किया है? तो ये होप इनिशिएटिव, होप इनिशिएटिव शुरू किया है। किस राज्य ने बाघ अभयारण्यों के लिए विशेष बाघ सुरक्षा बल के गठन को मंजूरी दिया है? तो ये अरुणाचल प्रदेश। पीएम नरेंद्र मोदी किस राज्य में 511 प्रमोद महाजन ग्रामीण कौशल्या विकास केंद्रों का शुभ आरंभ किया है? तो ये महाराष्ट्र। मिशन चंद्रयान थ्री पर गतिविधि आधारित वेब पोर्टल अपना चंद्रयान किसने लॉन्च किया है? तो ये अपना चंद्रयान धर्मेंद्र प्रधान ने लॉन्च किया है। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जीतने वाले पहले तेलुगु एक्टर ये कौन बन गए हैं? अल्लू अर्जुन बन गए हैं। केंद्र सरकार ने 2024-25 सत्र के लिए गेहूं के न्यूनतम समर्थन मूल्य को कितने रुपए बढ़ाया है? ठीक है, तो ये हो जाएगा डेढ़ सौ रुपये, एक सौ पचास रुपये बढ़ाया है। फिर बिहार में चौथे कृषि रोड मैप को किसने लॉन्च किया है? ये 2023 से 28 के बीच होगा, तो ये लॉन्च किया गया है द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता है? तो रॉकेटरी द नाम्बी इफेक्ट ने जीता है। विदेशी मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी का प्रतिमा का अनावरण किया है? तो ये वियतनाम में किया है। ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका आयोजन जो है मुंबई में किया गया है, मुंबई में। रक्षा मंत्रालय ने I N S ब्यास के मिड लाइफ अपग्रेड के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के साथ। चौथे एशियाई पैरा खेलों का आयोजन किस देश में किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा चीन। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने किस खेल को 2028 के लॉस एंजल्स ओलंपिक में शामिल किया है? तो ये हो जाएगा उपयुक्त सभी, स्क्वैश है, क्रिकेट है, बेसबॉल है। वनडे क्रिकेट इतिहास में 300 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं, तो ये बन गए हैं रोहित शर्मा। हाल ही में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में रविन्द्रनाथ टैगोर की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो ये हो जाएगा वियतनाम में। इजराइल में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाए गए अभियान का नाम क्या है? तो इसका नाम है ऑपरेशन अजय। विश्व एथलेटिक्स ने इस वर्ष के एथलीट ऑफ द ईयर के लिए किसे नामित किया है? तो ये नीरज चोपड़ा को नामित किया है। नेशनल ओपन चैंपियनशिप में 100 मीटर का नया नेशनल रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ये मणिकांता एच होबलीधर ने बनाया है। फोर्ब्स की वर्ल्ड बेस्ट एम्प्लॉयर्स 2023 की लिस्ट में शामिल एकमात्र भारतीय पीएसयू कंपनी कौन है? तो एनटीपीसी है, NTPC. G twenty parliament speaker summit P twenty का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये किया गया है नई दिल्ली में, नई दिल्ली में। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय द्वारा शुरू सेतु बंधन योजना के तहत किस राज्य में सात पुल परियोजनाओं की मंजूरी लागू की गई है? तो ये अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश। किस राज्य ने गैंगेटिक डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया है? तो ये हो जाएगा उत्तर प्रदेश। केंद्रीय कैबिनेट ने किस नए स्वायत्त निकाय के निर्माण की मंजूरी दी है? मेरा युवा भारत, मेरा युवा भारत। भारत और तंजानिया ने रक्षा सहयोग के लिए कितने वर्षों का रोड मैप तैयार किया है? तो यह हो जाएगा पाँच साल। भारत की किस पुरुष युगल जोड़ी ने बी डब्ल्यू एफ रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया है? तो यह हो जाएगा सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने। भारत सरकार ने किस वर्ग के छात्रों के लिए आवासीय शिक्षा योजना श्रेष्ठ की शुरुआत की है? तो ये अनुसूचित जाति के लिए। संस्कृति मंत्रालय ने विशेष स्वच्छता अभियान 3.0 के अंतर्गत स्वच्छता के लिए देश भर में कितने स्थलों को चिन्हित किया है? तो ये है चार सौ उनचास, चार सौ उनचास। इजराइल ने हमास के खिलाफ जारी लड़ाई को क्या कोड नाम दिया है? तो इसका नाम है operation iron sword. Hurun India rich list 2023 के अनुसार सबसे अमीर भारतीय कौन है? तो ये मुकेश अंबानी है। एशियन गेम्स 2023 में भारत ने कुल कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? 28 गोल्ड जीते हैं, 28। सोलहवें कृषि विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया गया? कोची में। 2023 के शांति नोबेल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? नरगिस मोहम्मदी को सम्मानित किया गया है। हाल ही में जलवायु परिवर्तन से जुड़े स्पिनोजा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये डॉक्टर जोईता गुप्ता को सम्मानित किया गया है। दीपिका पल्लिकल और हरिंदर पाल संधू की जोड़ी ने एशियाई खेलों के किस गेम में स्वर्ण पदक जीता है? तो ये जीता है स्क्वैश, स्क्वैश। आईसीसी ने किस क्रिकेट लेजेंड को वनडे विश्व कप 2023 का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये सचिन तेंदुलकर, सचिन तेंदुलकर। एशियन गेम्स के इतिहास में जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट बन गई हैं, तो ये अन्नू रानी बन गई हैं। फिनटेक स्टार्टअप स्लाइस को किस बैंक में विलय के लिए आरबीआई ने मंजूरी दिया है? तो ये north east small finance bank हो जाएगा। आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए अफगानिस्तान क्रिकेट टीम ने किसे मेंटर नियुक्त किया है? तो ये अजय जजे, अजय जडेजा को। भारत के बाहर D doctor B R Ambedkar की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण किस देश में किया जाएगा? यूएसए में किया जाएगा। भारत के पहले सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक का उद्घाटन कहाँ?
हुआ है? तो ये हैदराबाद में। विश्व बैंक ने वित्त वर्ष 2023-24 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ का क्या पूर्वानुमान लगाया है? तो ये हो जाएगा 6.30 परसेंट। बिहार राज्य का दूसरा टाइगर रिजर्व किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो ये है कैमूर में। एशियाई खेलों में महिला एकल टेबल टेनिस प्रतियोगिता के क्वार्टर फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो ये आपका हो जाएगा मनिका बत्रा बनी है। भारतीय रिजर्व बैंक ने इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन को किस बैंक में हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दी है? तो फेडरल फेडरल बैंक ने। जीएसटी सहाय इनवॉइस फाइनेंसिंग लॉन्च प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये सिडबी के द्वारा। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है? चालीसवां। कौन सी कंपनी भारत में भूकंप चेतावनी सेवा शुरू करने जा रही है? तो ये आपका हो जाएगा गूगल। ऑस्कर 2024 के लिए भारत की ऑफिशियल एंट्री के रूप में किस फिल्म को नामित किया गया है? तो ये 2018 एविरन एज ए हीरो, ये सी है इसका आंसर, ठीक है, सी। टी ट्वेंटी आई क्रिकेट में सबसे तेज अर्धशतक का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? तो ये हो जाएगा दीपेंद्र सिंह ऐरी ने। Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो वहीदा रहमान को। हाल ही में खबरों में रहा झूला घाट सस्पेंशन ब्रिज का संबंध किन दो देशों के? तो ये हो जाएगा भारत और नेपाल, भारत और नेपाल। हाल ही में बिहार केसरी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये तो आप लोग सब जान ही रहे होंगे, खान सर को। इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता है? तो ये मार्को बेचेंजी ने जीता है। एशियन गेम्स में अर्धशतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी बन गई हैं, तो ये शेफाली वर्मा बन गई हैं। भारत की पहली green hydrogen fuel cell bus को किस राज्य या यूटी ने लॉन्च किया है? तो ये दिल्ली, दिल्ली हो जाएगा। एशियन गेम्स 2023 में भारत ने अपना भारत ने पहला स्वर्ण पदक किस खेल में जीता है? निशानेबाजी में जीता है। बोरलॉग फील्ड दो अवार्ड 2023 के लिए किसे चुना गया है? तो ये स्वाति नायक को। 18 सितंबर 2023 को संचालित ऑपरेशन सजग का संबंध किससे है? तो ये भारतीय तटरक्षक बल से है। किस राज्य में स्थित वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व भारत का चौवनवा टाइगर रिजर्व बन गया है? तो ये आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश। क्रिकेट की तीनों फॉर्म में टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट में नंबर वन टीम बन गया है, तो ये भारत बन गया है। आदिगुरु शंकराचार्य की 108 फीट की स्टैचू ऑफ वननेस का अनावरण किस राज्य में किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश में किया गया है। नारी शक्ति नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीट आरक्षण किया गया है? तो ये हो जाएगा आपका 33 परसेंट। एरिका रॉबिन किस देश के लिए पहली मिस यूनिवर्स की कंटेस्टेंट चुनी गई हैं? तो आपका हो जाएगा पाकिस्तान। किस राज्य की पायल छाबड़ा देश की पहली महिला पैरा कमांडो बनी है? तो ये हरियाणा की, ठीक है। हाल ही में किस राज्य में स्कूल ऑफ एमिनेंस की शुरुआत की गई है? पंजाब। भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? गोवा में। भारत की पहली सोलर सिटी कौन बन गया है? सांची, सांची बन गया है। इंटरनेशनल एमी अवार्ड पाए जाने वाले पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो ये एकता कपूर बनी है। काजी फैज ईसा किस देश के उनतीसवीं मुख्य न्यायाधीश बनी है? तो ये पाकिस्तान हो जाएगा, पाकिस्तान। किस भारतीय एयरलाइंस ने प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत किया है? तो ये एयर इंडिया ने। किस देश ने आधिकारिक तौर पर रूस के वैगनर ग्रुप को आतंकवादी संगठन घोषित किया है? ये ब्रिटेन ने किया है। किस रोग से पीड़ित मरीजों के लिए प्रतिवर्ष 22 सितंबर को दुनिया भर में विश्व गुलाब दिवस, ठीक है, विश्व गुलाब दिवस मनाया जाता है कैंसर, कैंसर से पीड़ित मरीजों के लिए। 21 सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए विश्व अल्जाइमर दिवस की थीम क्या रखी गई? तो never too early never too late, ये थीम था। किस महिला क्रिकेटर को अगस्त के लिए, अगस्त के लिए मिला है? अर्लिन केली को। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन रखा गया है? तो ये जम्मू कश्मीर, ठीक है, जम्मू कश्मीर। किस राज्य में स्थित होयसला मंदिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत का बयालीसवां स्थान, स्थल बना है? ठीक है, ये कर्नाटक का है। चलिए आगे देखते हैं। भारत के पुराने, भारत के पुराने संसद भवन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो संविधान सदन इसका नाम रखा गया है। किस भारतीय स्थल को हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया है? तो ये शांति निकेतन हो जाएगा, शांति निकेतन। 17 सितंबर 2023 में केंद्र सरकार ने कारीगरों, शिल्पकारों और मजदूरों को ऋण देने के लिए किस योजना को शुरू किया है? तो ये योजना का नाम है पीएम विश्वकर्मा योजना, पीएम विश्वकर्मा योजना। पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब जीता है, ये भारत ने जीता है, भारत ने। नेक्स्ट देखेंगे 15 सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या थी? तो इसकी थीम थी empowering the next generation, empowering the next generation. One day Asia cup में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज बन गए हैं, तो ये रविंद्र जडेजा बन गए हैं। यूएस ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो महिला एकल का खिताब जो है ये कोको गॉफ ने जीता है। कितने वैज्ञानिकों को 2022 का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया गया है? तो ये हो जाएगा आपका 12, ठीक है, 12 हो जाएगा।
यूएस ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो आपका ये हो जाएगा नोवाक जोकोविच ने जीता है। किस शहर में भारत का पहला भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर स्टेशन स्थापित किया जा रहा है? ये बंगलुरु में। किसे वर्ष 2023 के doctor VG Patel memorial award से सम्मानित किया गया है? तो ये सत्यजीत मजुमदार को। किस सुंदरी ने मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता है? प्रवीणा अंजना ने। किस फुटबॉल टीम ने डुरंड कप 2023 का खिताब जीता है? तो ये मोहन बगान एसजी ने जीता है। 2 सितंबर 2023 को पहला भारत का पहला सौर मिशन जो है सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है। तो इसका नाम क्या है? Aditya L one, Aditya L one. वर्ष 2023 के रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित चार संयुक्त विजेताओं में कौन भारतीय व्यक्ति शामिल है? तो यहाँ पे डॉक्टर रवि कन्नन आर शामिल हैं, doctor Ravi Kannan R. Railway board की प्रथम महिला चेयरपर्सन बनी है ये जया वर्मा सिन्हा बनी है। आगे अब देखेंगे पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी कौन बनी है? तो ये Geetika Srivastava. Miss Earth India 2023 का खिताब किस सुंदरी ने जीता है? तो ये प्रियन सेन ने जीता है। किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च किया है? तो ये आपका हो जाएगा भारत ने किया है, भारत ने। नेक्स्ट है वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं, तो ये नीरज चोपड़ा। जिस स्थान पर चंद्रयान थ्री का मून लैंडर उतरा तो वह स्थान अब क्या कहलाएगा? तो ये शिव शक्ति, ठीक है, शिव शक्ति। और चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रयान टू ने अपने पद चिन्ह छोड़े हैं वह पॉइंट अब क्या कहलाएगा? तो वह पॉइंट जो है ये तिरंगा पॉइंट कहलाएगा। पीएम मोदी ने किस तारीख को प्रतिवर्ष देश भर में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की है? तो ये तेईस अगस्त, ठीक है, तेईस अगस्त को। 69 राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जो है किसे आ, मिला है? तो अल्लू अर्जुन को मिला है, ठीक है, अल्लू अर्जुन को। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पहला स्थान जो है किस शहर को मिला है? तो ये मिला है इंदौर को, इंदौर को मिला है। ब्रिक्स समूह के नए सदस्य देशों के रूप में कितने देशों को चुना गया है? तो ये हो जाएगा छः। किस राज्य में भारत का पहला एआई आधारित स्कूल खोला गया है? तो ये आपका हो जाएगा केरल, केरल में। विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत की किस रेसलर ने कांस्य पदक जीता है? कांस्य पदक जीता है अंतिम पंघाल ने जीता है। पीएम किसान एआई चैटबॉट किसान ई मित्र को किसने लॉन्च किया है? तो ये आपका हो जाएगा कैलाश चौधरी ने लॉन्च किया है।
भारतीय मूल की किस लेखिका के उपन्यास वेस्टर्न लेन को बुकर पुरस्कार 2023 के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया है? तो ये चेतना मारू को, चेतना मारू को। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय सीजन के लिए ऑफिशियल पार्टनर चुना है? तो ये एसबीआई लाइफ ने। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ये 21 सितंबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को कितनी कैटेगरी में दिए जाने की घोषणा की गई है? तो ये चार। भारत सरकार हाल ही में किस देश के नागरिकों के लिए वीज़ा सर्विस को सस्पेंड कर दिया है? तो ये कनाडा हो जाएगा। आईएसएसएफ विश्व कप में महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? तो ये एलावेनिल क्लारिवान ने जीता है, एलावेनिल क्लारिवान ने। स्किल्स ऑन व्हील्स पहल जो है किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है? ये है कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किसने किया है? तो ये अपूर्व चंद्र ने किया है। Yashobhoomi India International Convention and Expo Centre का उद्घाटन किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में? तो ये दिल्ली हो जाएगा। नमो इलेवन सूत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो ये आपका हो जाएगा महाराष्ट्र में। मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो ये किया गया है मध्य प्रदेश में, ठीक है, मध्य प्रदेश में। एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज बन गए हैं, ये बन गए हैं रविंद्र जडेजा। पांचवी राष्ट्रीय व्हीलचेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है किसने? महाराष्ट्र ने जीता है, महाराष्ट्र। इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? ठीक है, तो ये हो जाएगा किरण जॉर्ज ने जीता है। वर्ष 2022 के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए कितने वैज्ञानिकों को चुना गया है? तो ये 12 वैज्ञानिकों को। नई दिल्ली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान किस संघ को जी ट्वेंटी का अस्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? तो ये अफ्रीकन यूनियन। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने वर्ष 2024 में होने वाली जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है? तो ये आपका हो जाएगा ब्राजील। ब्राजील को। किस राज्य में मोबाइल ऐप सरपंच संवाद का अनावरण किया है? असम। किस रा-, भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दी है? ये उत्तराखंड हो जाएगा। कौन सी विमान निर्माता कंपनी भारतीय वायुसेना को सी टू नाइन्टी फाइव परिवहन विमानों की डिलीवरी शुरू कर दी है?
तो ये Airbus Airbus G twenty sustainable finance working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो ये Varanasi Varanasi. One day international cricket में सबसे तेज 150 विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर बन गए हैं। तो ये हो जाएगा Kuldeep Yadav Kuldeep Yadav. One day international cricket में किस खिलाड़ी ने सबसे तेज तेरह हजार रन पूरे किए हैं? तो किस खिलाड़ी ने किए हैं? विराट कोहली ने किए हैं। एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? नायरा एनर्जी के साथ, नायरा एनर्जी के साथ। नई दिल्ली में one week one lab programme को किसने लॉन्च किया है? तो ये डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने लॉन्च किया है। इंडोनेशिया मास्टर 2023 में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? तो ये किरण जॉर्ज ने जीता है। सैफ अंडर 16 चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये आपका हो जाएगा भारत। वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में किसने कांस्य पदक जीता है? तो ये एच एस प्रणय ने जीता है। एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो ये इस्तांबुल में। स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये चेन्नई में किया गया है। एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? मिस्र। बीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये जकार्ता में। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का थीम क्या? One earth one family one future. Bharat की पहली सोलर सिटी कौन सी है? तो ये है सांची। उन्नीसवां एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किसे नामित किया गया है? तो ये अमूल को नामित किया गया है। भारत की अध्यक्षता में आयोजित जी ट्वेंटी समिट में कितने देशों को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा नौ देशों को। भारत के पहले यूपीआई एटीएम को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? यूपीआई, ये हिटाची पेमेंट सर्विस के द्वारा। शिक्षक दिवस के अवसर पर कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये पचहत्तर शिक्षकों को। भारत के पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम का नाम क्या है? तो ये नाम है इंद्रजाल। चंद्रयान थ्री के काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली साइंस जो साइंटिस्ट थी, इनका निधन हो गया था। इनका नाम एन वलारमथी था। पुरुष hockey five S Asia cup का खिताब किसने जीता है? भारत ने जीता था। ज्यूरिख डायमंड लीग दो ज्यूरिख डायमंड लीग चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है? तो नीरज चोपड़ा ने रजत पदक जीता है। किस राज्य ने महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना शुरुआत की है? तो ये आपका हो जाएगा कर्नाटक के द्वारा किया गया है। युद्धपोत महेंद्रगिरी को किस शिप बिल्डर लिमिटेड ने तैयार किया है? तो ये मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स ने। किस देश में joint military exercise bright star 23 का आयोजन मिस्र हो जाएगा, ठीक है। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं, ये बन गए हैं नीरज चोपड़ा। काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला फील्ड डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है डॉक्टर सोनाली घोष घोष डॉक्टर सोनाली घोष। हाल ही में खबरों में रहा पीएम उषा अभियान किससे संबंधित है? तो ये शिक्षा मंत्रालय से संबंधित है। किस राज्य सरकार ने सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया है? तो ये हिमाचल प्रदेश ने किया है। हाल ही में कहाँ स्थित इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्यूलिप गार्डन को वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल किया गया है? तो ये श्रीनगर में स्थित है। हाल ही में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पहला देश बन गया है, तो ये बन गया है भारत। भारत निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकन के रूप में चुना है? तो ये सचिन तेंदुलकर को। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष किसे बना नियुक्त किया गया है? तो ये हो जाएगा जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव को चुना है। इसरो ने चंद्रयान थ्री मिशन के साथ भेजे गए रोवर का क्या नाम है? तो इसका नाम है प्रज्ञान। इंडियन कोस्ट गार्ड ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ एक समझौता पर ज्ञापन दिया है? तो ये आपका हो जाएगा ये फिलीपींस, ठीक है, फिलीपींस के साथ। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है तो ये रेथा थाविसिन को। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या किया गया है? तो इसका है अस्मिता महिला लीग किया गया है। ब्रिक्स समूह का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में हुआ है? तो ये दक्षिण दक्षिण अफ्रीका में हुआ है। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना शुभारंभ किसने किया है? तो ये मध्य प्रदेश ने। शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय बन गए हैं, तो ये बन गए हैं आर प्रज्ञानंद। सी है इसका आंसर, आर प्रज्ञानंद. बीसवीं आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक तो ये इंडोनेशिया में हुई है। एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप के अंडर सेवेंटीन कैटेगरी में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता है? तो ये अनाहत सिंह ने जीता है। किसे महाराष्ट्र सरकार द्वारा स्थापित पहला उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया है? तो ये रतन टाटा को। मुफ्त आईवीएफ ट्रीटमेंट देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये बन गया है गोवा। शत्रुजीत सिंह कपूर किस राज्य के नए पुलिस महानिदेशक? तो ये हरियाणा हो जाएगा। किस देश ने फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब जीता है? तो स्पेन ने जीता है। कमल के फूल के नई किस्म नमो 108 को किस रिसर्च इंस्टीट्यूट में विकसित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा national botanical research institute Lucknow. किस भारतीय मूल के नेता ने सिंगापुर के राष्ट्रपति चुनाव के लिए क्वालिफाई किया है? तो ये आपका हो जाएगा थर्मन शनमुगरत्नम ने। भारत ने खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी के सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में कौन सी रैंक हासिल की है? तो ये हो जाएगा दो, दूसरी रैंक। पंद्रह अगस्त 2023 को भारत में कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया? तो ये हो जाएगा सतहत्तरवा, ठीक है, सेवेंटी सेवन। किस राज्य सरकार द्वारा भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज लॉन्च किया गया है? तो ये तेलंगाना के द्वारा लॉन्च किया गया है। हाल ही में किस हॉकी टीम ने मेंस एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2023 जीता है? तो ये भारत ने जीता है। भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिट का पता लगाने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये उद्गम उद्गम पोर्टल लॉन्च किया है। किस भारतीय धाविका को डोपिंग के चलते चार साल के लिए बैन किया गया है? दूती चंद को। Eco friendly debit card launch करने वाला भारत का पहला बैंक बन गया है तो ये एयरटेल पेमेंट बैंक बन गया है। 8 अगस्त 2023 को पूरे भारत में भारत छोड़ो आंदोलन की कौन सी ये कौन सा वर्षगांठ मनाया गया है? तो ये हो जाएगा इक्यासीवा, ठीक है, इक्यासीवा। किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी मनोज तिवारी ने क्रिकेट खेल से संन्यास ले लिया है? तो ये देखिए क्रिकेट से संबंधित है। भारत के पहले three D printed post office building का उद्घाटन किस शहर में किया गया? बेंगलुरु में। अंडर ट्वेंटी विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले चौथे भारतीय बन गए हैं तो ये मोहित कुमार, ठीक है, मोहित कुमार। कितने भारतीय युवाओं को international young eco hero award 2023 के लिए नामित किया गया है? पाँच। भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र ने नाविकों के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो ये समुद्र ऐप लॉन्च किया है। भारत ने इंडिया स्टैक साझा करने के लिए किस देश के साथ समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये हो जाएगा त्रिनिदाद और ये टोबैको के साथ। हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने कितने करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ डिजिटल इंडिया प्रोजेक्ट के विस्तार की मंजूरी दी है? तो ये चौदह हजार नौ सौ तीन करोड़ रुपए। भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत युवा ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है, तो ये वाराणसी में किया गया। ग्राफिन अरोरा का प्रोग्राम किस मंत्रालय के सहयोग से लॉन्च किया गया है? तो इलेक्ट्रॉनिक्स एवं आईटी मंत्रालय। किस राज्य में ए हेल्प कार्यक्रम, तो ये गुजरात में शुरू किया गया है। भारत के किस संस्थान के वैज्ञानिकों ने एक नए तारे की खोज की है? ये भारतीय तारा भौतिकी संस्थान ने किया है। ठीक है, ए है इसका आंसर। ठीक है, A. G twenty film festival का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो ये नई दिल्ली में किया जा रहा है। नेहरू मेमोरियल संग्रहालय और पुस्तकालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो इसका नाम रख दिया गया है अब पीएम संग्रहालय और पुस्तकालय। राष्ट्रपति ने सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने वीरता पुरस्कारों को स्वीकृति दी है? तो ये छिहत्तर छिहत्तर हो जाएगा। सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा भेजे जाने वाले भारतीय मिशन का नाम क्या है? इसका नाम है आदित्य एल वन। एशियाई हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का टाइटल किस देश ने जीता है? तो ये हो जाएगा भारत ने जीता है। किस खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी आई में बीस या उससे कम उम्र में भारत के लिए सर्वाधिक छक्के लगाने का रिकॉर्ड किया है? तो ये तिलक वर्मा ने। ठीक है। पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है, तो ये अना अनवारुल हक काकर को। केंद्र सरकार द्वारा बुनियादी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? उल्लास ऐप लॉन्च किया गया है। वर्ष 2023 का लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है नरेंद्र मोदी को। कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी वित्त एजेंसी की उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी बनी है? तो ये बनी है निशा बिस्वाल। किस राज्य की विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित कर केंद्र से राज्य के नाम में परिवर्तन करने का आग्रह किया है? तो ये आपका हो जाएगा D, Kerala. Reserve Bank of India ने यूपीआई लाइट के लिए पेमेंट लिमिट बढ़ाकर कितना करने का प्रस्ताव किया है? ये आपका हो जाएगा पाँच सौ। तेरहवा वार्षिक इंटरप्रेन्योर इंडिया अवार्ड में tech startup of the year का अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये जियो हैप्टिक को। एलओसी के पास भारत के पहले पोस्ट ऑफिस का उद्घाटन जम्मू कश्मीर के किस जिले में किया गया है? तो ये कुपवाड़ा में किया गया है। किस राज्य या यूटी के राजौरी चिकरी वुड क्राफ्ट को जीआई टैग दिया गया है? तो ये जम्मू कश्मीर। इंटरनेट रेजिलेंस इंडेक्स में भारत की रैंकिंग, भारत की रैंकिंग छठवां है। देश के शहीद वीर जवानों के सम्मान में कौन सा राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू किया गया है? तो मेरी माटी मेरा देश। किस राज्य की विधानसभा में हाल ही में समान नागरिक संहिता के विरोध में एक प्रस्ताव पारित किया है? तो ये आपका हो जाएगा Kerala. T twenty I cricket में अर्धशतक जड़ने वाले दूसरे सबसे युवा भारतीय बने हैं, तो ये आपका हो जाएगा तिलक वर्मा बने हैं। भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा एशियाई खेलों में भाग लेने वाले एथलीटों पर बनाई गई शॉर्ट फिल्म का टाइटल क्या है? तो इसका है हल्ला बोल। पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2023 में किस जोड़ी ने S L three S L four श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता है? तो ये प्रमोद भगत और सुकांत कदम ने। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत नेट प्रोजेक्ट के तहत गांवों में ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी के लिए कितने रुपए मंजूरी दिया है? तो 1.39 करोड़ रुपए। हाल ही में लोकसभा सचिवालय ने किस नेता की लोकसभा सदस्यता बहाल करी है? तो ये राहुल गांधी। किस भारतीय खिलाड़ी ने स्पेन में महिला टेनिस हार्ड कोर्ट स्पर्धा में युगल खिताब जीता है? तो ये आपका हो जाएगा प्रार्थना थोम्बारे ने। कौन सी भारतीय सबसे कम उम्र में तीरंदाजी में विश्व चैंपियन बनी है? तो ये अदिति स्वामी। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में कितने रेलवे स्टेशनों का आधुनिकीकरण किया जाएगा? तो ये हो जाएगा 508, ठीक है, 508। नेक्स्ट देखेंगे भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी अब कौन बन गए हैं? तो Gukesh D. Study in India portal संयुक्त रूप से किसने लॉन्च किया है? तो ये एस जयशंकर और धर्मेंद्र प्रधान ने। मोबाइल एप्लीकेशन राजमार्ग यात्रा किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? एनएचएआई के द्वारा। हाल ही में डीजीसीए ने ड्रोन ट्रेनिंग के लिए कितने रिमोट पायलट ट्रेनिंग ऑर्गेनाइजेशन को मंजूरी दिया है? तो ये हो जाएगा तिरसठ। नया सवेरा योजना किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो ये अल्पसंख्यक मंत्रालय के द्वारा। आकाश मिसाइल के पहले रेडियो फ्रीक्वेंसी सीकर का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? तो ये भारत डायनेमिक्स लिमिटेड के द्वारा। दूरसंचार के क्षेत्र में सहयोग स्थापित करने के लिए ट्राई ने किसके साथ समझौता किया है? सी डॉट के साथ। आयरलैंड के दौरे के लिए भारतीय टी ट्वेंटी टीम का कप्तान किसे बनाया गया है? तो ये जसप्रीत बुमराह। भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी एम्पावर शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो ये आपका हो जाएगा डी गांधीनगर।
किस फार्मूला वन खिलाड़ी ने बेल्जियम ग्रांड प्रिक्स का टाइटल लगातार आठवीं बार जीता है? तो ये मैक्स वर्स्टापन ने जीता है। इसरो ने किस देश के साथ सैटेलाइट को P S L V C fifty six rocket से लॉन्च किया है? तो ये सिंगापुर। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम में किस भारतीय ने 10 मीटर एयर राइफल इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है? तो ये ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर ने। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत थिंक ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो ये मैसूर में। वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम का हिस्सा बनने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा है? ये है बेंगलुरु, ठीक है, ये है बेंगलुरु। भारत में बाघों की आबादी की वार्षिक अनुमानित वृद्धि दर कितनी है? तो ये आपका हो जाएगा 6.1%। थोड़ा ये ब्लर हो गया है, कोई नहीं, मैं आप मेरे शब्दों पे ध्यान दीजिए। तो किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिकी वित्त एजेंसी के उप मुख्य कार्यकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये निशा बिस्वाल को। श्रीलंका एथलीट एथलेटिक्स राष्ट्रीय चैंपियनशिप में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? चौदह पदक जीते हैं। जर्मनी में हॉकी टूर्नामेंट के लिए जूनियर भारतीय हॉकी टीम का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो ये उत्तम सिंह को नियुक्त किया गया है। किस अफ्रीकी देश में सेना ने तख्ता पलटकर राष्ट्रपति को पद से हटा दिया है? नाइजर में। हेलो समिट 2023 और आरसीएस उड़ान 5.2 का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? ये मध्य प्रदेश में। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट इतिहास में सात विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज बन गए हैं, तो ये बन गए हैं सयाजरुल एजात इंद्रस। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले दूसरे भारतीय गेंदबाज कौन बन गए हैं? तो ये आपका हो जाएगा रविचंद्रन अश्विन। पीएम मोदी गुजरात के पहले ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन किया, तो ये हिरासर में। केंद्र सरकार ने कितने नए ग्रीन फील्ड हवाई अड्डे स्थापित करने के फैसले को मंजूरी दिया है? तो ये 21 हो जाएगा, 21। World youth deaf badminton championship में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता है? तो ये गौरांशी ने जीता है। हाल ही में किस देश ने लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये रूस ने लगाया है। कोरिया ओपन में मेंस डबल्स का स्वर्ण पदक भारत की किस जोड़ी ने जीता है? तो ये सात्विक साईराजन और चिराग शेट्टी ने जीता है। अमेरिकी नौसेना की पहली महिला प्रमुख के तौर पर किसे नामित किया गया है? तो ये लीसा फ्रैंकटी को। भारत में दूसरे सबसे लंबे समय तक सीएम पद पर रहने वाले मुख्यमंत्री बन गए हैं, तो ये नवीन पटनायक बने हैं। तीसरे G twenty disaster risk reduction working group की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? चेन्नई में। कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो ये आदित्य सामंत बने हैं। हाल ही के घोषणा के अनुसार भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम युगे युगीन भारत बनेगा?
नई दिल्ली, ठीक है। 27 जुलाई 2023 को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? पचासीवा, ठीक है, पचासीवा। कारगिल विजय दिवस किस तारीख को मनाते हैं? 26 जुलाई को। मेरी माटी मेरा देश ये ग्रामीण विकास मंत्रालय की एक पहल है। न्यूनतम आय गारंटी कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये राजस्थान बन गया है, ठीक है, राजस्थान, डी है इसका आंसर। नेक्स्ट देखेंगे, हाल ही में भारत के विपक्षी दलों की पार्टियों ने वर्ष 2024 के चुनाव के लिए किस नाम के एक गठबंधन बनाया है? तो ये हो जाएगा इंडिया। किस भारतीय वैज्ञानिक को एनी अवार्ड से सम्मानित किया गया है? थलपिल प्रदीप को। इंटरनेशनल क्रिकेट में 500 मैच खेलने वाले दसवें क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो ये विराट कोहली बन गए हैं। वर्ष 2024 में फिल्म फेयर पुरस्कारों के 69 संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये गुजरात में। इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी और सीईओ ये बनी है निरू निरुपति राय। आईसीसी एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप 2023 के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो ये शाहरुख खान को। अमेरिका के इतिहास में शीर्ष नौसैनिक अधिकारी बनने वाली पहली महिला बन गई हैं, तो ये लीजा फ्रेंचटी बनी हैं। नई दिल्ली में पहले वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किनके द्वारा किया गया है? तो ये मनसुख मंडाविया के द्वारा। फ्रांसीसी सरकार द्वारा किस भारतीय संगीतकार को सेवेलियर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये शशांक सुब्रमण्यम और अरुण साईराम को। हाल ही में किस देश ने विश्व का पहला मीथेन व ईंधन वाला अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्च किया है? तो ये चाइना ने किया है। एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप का आयोजन किस देश में किया गया है? तो ये मालदीव में। सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम के संयुक्त विकास के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो ये हो जाएगा जापान के साथ, ठीक है, जापान के साथ। किस राज्य की सरकार ने महिलाओं को प्रति माह आर्थिक सहायता देने हेतु गृह लक्ष्मी, तो ये हो जाएगा कर्नाटक गृह लक्ष्मी योजना शुरू किया है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में छप्पन सौ करोड़ रुपए के नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट की शुरुआत की है? तो ये राजस्थान। क्यूएस सर्वश्रेष्ठ छात्र शहर 2024 रैंकिंग में कौन सा भारतीय शहर भारत में शीर्ष पर है? तो ये मुंबई है। किस कम, भारतीय कंपनी ने यूनाइटेड किंगडम में global battery cell giga factory स्थापित करने की घोषणा, तो ये हो गया टाटा सन्स। विंबलडन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? मार्केटा ओंड्रोसावा ने जीता है, मार्केटा ओंड्रोसोवा ने। 16 जुलाई 2023 को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो पंचानवेवा, ठीक है, पंचानवेवा। विंबलडन 2023 में पुरुष एकल का खिताब, पुरुष एकल का खिताब कार्लोस अल्काराज ने जीता है। भारत के किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने कनाडा ओपन का टाइटल जीता है? तो ये लक्ष्य सेन ने। भारत और किस देश के सेमी कंडक्ट सेमीकंडक्टर पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किया है? तो ये जापान है। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत तीसरी trade and investment working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो ये हो जाएगा आपका केवड़िया, ठीक है, केवड़िया। किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने हंगरी में सुपर जीएम शतरंज टूर्नामेंट जीता है? तो ये आपका हो जाएगा डी आर प्रज्ञानंद ने। किस राज्य सरकार ने सशक्त महिला ऋण योजना शुरू किया है? तो ये हिमाचल प्रदेश ने, हिमाचल प्रदेश। हाल ही में तैरकर नॉर्थ चैनल पार करने वाले सबसे कम उम्र के तैराक ये बन गए हैं अंशुमन झिंगन बन गए हैं, अंशुमन झिंगरन। अमित अमृत महोत्सव एफडी योजना तो ये किसके द्वारा शुरू की गई? आईडीबीआई बैंक के द्वारा। प्रतिवर्ष नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है 18 जुलाई को। पीएम मोदी को किस देश ने अपने सर्वोच्च सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया है? तो ये फ्रांस ने। अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस मनाया जाता है तो ये 12 जुलाई को मनाया जाता है। किस क्रिकेटर को जून के लिए, तो जून के लिए एस्ले गार्डन को मिला था। 2 जुलाई को नाबार्ड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? बयालीसवां। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार भारतीय पासपोर्ट की रैंक अस्सीवा। अंतर्राष्ट्रीय रक्षा प्रदर्शनी 2023 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये दक्षिण कोरिया में। भारत ने हाल ही में किस देश के साथ नई पीढ़ी के सैन्य उपकरण विकसित करने के लिए समझौता किया है? तो ये फ्रांस हो जाएगा। विंबलडन ग्रैंड स्लैम जीतने वाली पहली गैर वरीयता प्राप्त महिला तो ये मार्केटा वोंड्रोसोवा हैं। हाल ही में पीएम मोदी ने वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के इंटीग्रेटेड टर्मिनल का उद्घाटन किया है, तो ये किस राज्य या केंद्र शासित? तो ये हो जाएगा आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह। हाल ही में तीसरी जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की बैठक कहाँ? तो ये है गांधीनगर। किस राज्य में चाचिन ग्राजिंग उत्सव मनाया गया? तो ये अरुणाचल प्रदेश। किस पुरुष क्रिकेटर को जून 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो ये आपका हो जाएगा वानुंदु हसरंगा को मिला है। ठीक है, इसका सी है। युवा वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप की रिकवर वर्ग में स्वर्ण जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं, तो ये हो जाएगा पार्थ सालुंखे। विश्व जनसंख्या दिवस किस तारीख को मनाते हैं? 11 जुलाई को। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के नए अध्यक्ष तो ये कौन बने हैं? के राजा रमन। राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये जस्टिस एपी शाही बने हैं। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने मोबाइल दोस्त ऐप लॉन्च किया है? तो ये जम्मू कश्मीर हो जाएगा। रक्षा मंत्रालय ने भारतीय नौसेना के लिए कितने राफेल लड़ाकू विमानों की खरीद को मंजूरी दी है? तो ये हो जाएगा 26। पैरा एथलेटिक्स विश्व चैंपियनशिप 2023 में किस भारतीय ने रजत पदक जीता है? तो ये आपका निषाद कुमार ने। किसे हाल ही में गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है? तो ये कौन सा है? ये अपना हो जाएगा अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को दिया गया है। वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन भारत में पहली बार किस शहर में आयोजित किया गया है? तो ये दिल्ली में। किस कंपनी ने बीमा के लिए दुनिया का पहला जनरेटिव एआई टूल लॉन्च किया है? तो ये सिंप्लीफाई ने किया है। भारतीय ओलंपिक संघ ने किस रेसलर को एशियाई खेलों के ट्रायल से छूट दे दी है? तो ये बजरंग पूनिया हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के किस शहर ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 की मेजबानी न करने का फैसला लिया है? तो ये विक्टोरिया ने। नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 के तीसरे संस्करण में पहाड़ी या हिमालयी राज्यों में कौन सा शीर्ष पे रहा? तो ये आपका हो जाएगा सी, उत्तराखंड। लिथुआनिया में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है देवेश उत्तम को। एडीबी ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत की वृद्धि दर का अनुमान कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? तो ये 6.4 परसेंट। किस भारतीय राज्य में हरेला हरेला पर्व जो है आयोजित किया गया? उत्तराखंड में। भारत किस देश के साथ सैन्य अभ्यास नोमैडिक एलिफेंट 2023 में भाग लिया? तो ये हो जाएगा Mongolia. ISSF shotgun world cup में किसने कांस्य पदक जीता है? तो ये पृथ्वीराज टोड टोंडीमन ने। किसने हाल ही में national multi dimension poverty index जारी किया है? तो नीति आयोग ने। हाल ही में किस खेल से संबंधित बांग्लादेशी खिलाड़ी तमीम इकबाल ने अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ले लिया? ये हो जाएगा क्रिकेट। एशियाई एथलेटिक्स संघ ने किसे सर्वश्रेष्ठ सदस्य महासंघ के पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये हो जाएगा भारतीय एथलेटिक्स महासंघ। लॉर्ड हनुमान को किस चैंपियनशिप का आधिकारिक शुभंकर घोषित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा ए, एशियाई एथलेटिक चैंपियनशिप। भारत ने किस देश के साथ रुपए में द्विपक्षीय व्यापार की शुरुआत की है? तो बांग्लादेश होगा, बांग्लादेश हो जाएगा आंसर, डी था इसका आंसर। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत को एक देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो एक सौ छब्बीसवां, एक सौ छब्बीसवां। संघाई सहयोग संगठन का नवा अस्थायी सदस्य जो है देश कौन बना है? तो ये ईरान बना है। किस शहर में भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट लॉन्च की गई है? तो ये आपका हो जाएगा चेन्नई। किस पुरुष फुटबॉल टीम ने सैफ चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? भारत ने जीता है। G twenty culture working group की बैठक का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो ये Hampi. F I H hockey pro league 2022-23 season का चैंपियन कौन बना है? तो ये नीदरलैंड। आरबीआई ने किस ऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो ये है United India cooperative bank. Bharat ने इलेक्टोरल कॉरपोरेशन के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये पनामा के साथ। नेक्स्ट है उबिनास ज्वालामुखी किस देश में है और जिसके चलते वहाँ आपातकाल आपातकाल की घोषणा की गई है? तो ये था ये पेरू में, ठीक है, पेरू हो जाएगा। किस मंत्रालय ने जीएम पोर्टल के माध्यम से खरीद के लिए बेस्ट एंगेजमेंट अवार्ड शुरू किया है? तो ये कोयला मंत्रालय ने जीता है, ठीक है, बेस्ट एंगेजमेंट अवार्ड जो है कोयला मंत्रालय ने जीता है। नेक्स्ट देखेंगे, अनुभवी कलाकारों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए संस्कृति मंत्रालय ने किस बैंक के साथ समझौता किया है? केनरा बैंक के साथ। प्रतिवर्ष पूरे भारत में एक जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो ये डॉक्टर विधान चंद्र राय के। किस टीम ने एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? भारत ने। विश्व क्रिकेट में लगातार 100 टेस्ट मैच खेलने वाले प्रथम गेंदबाज कौन बने हैं? तो ये बने हैं नाथन लियोन। किस देश ने बढ़ती खाद्य कीमतों से निपटने के लिए आपातकाल की घोषणा की है? तो ये नाइजीरिया ने। आईआईटी दिल्ली किस शहर में अपना पहला ग्लोबल कैंपस खोलने जा रहा है? तो ये अबू धाबी में। भारत के बाहर पहले आईआईटी परिसर की स्थापना किस देश में की जाएगी? तो ये तंजानिया में। विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में जूनियर मिश्रित टीम कंपाउंड का स्वर्ण पदक किस जोड़ी ने जीता है? तो ये प्रियांश और अवनीत कौर ने। ए I F F पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर 2023 किसे नामित किया गया है? लालियान जुआला चांगते को। ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण शांतिपूर्ण जो है देश कौन सा है? तो वही आइसलैंड है, ठीक है, आइसलैंड। राष्ट्रीय तैराकी चैंपियनशिप में पुरुषों की 800 मीटर फ्री स्टाइल स्पर्धा में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो ये आर्यन नेहरा ने जीता है। चर्चित नमदा कला, नमदा कला जो है किस राज्य या केंद्र शासित से संबंधित है? ये जम्मू कश्मीर से। राज्यसभा के नए उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये एस फांगनोन कोन्याक को। अडानी समूह ने कहा भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय बिजली परियोजना शुरू किया है? किसने? अडानी ने झारखंड में हाल ही में लॉन्च किए गए चंद्रयान थ्री मिशन में प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन है? तो ये पी वीरा मुथुवेल। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने आगामी राज्यसभा चुनाव के लिए किस राज्यसभा से नामांकन किया है? तो ये गुजरात। इंडियन प्रीमियर लीग की सबसे मूल्यवान फ्रेंचाइजी कंपनी तो ये चेन्नई सुपर किंग्स है। किस देश में गुइलेन बैरे सिंड्रोम के चलते राष्ट्रीय स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की गई है? तो ये आपका हो जाएगा D Peru. World shooting para sports world cup में किस खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल जीता है? तो ये जीता है रुद्रांश खंडेलवाल ने। शंघाई सहयोग संगठन के तेईसवें शिखर सम्मेलन का आयोजन किसकी अध्यक्षता में हुआ है? भारत। भारतीय महिला टीम में जगह बनाने वाली असम की पहली खिलाड़ी बन गई हैं तो ये उमा छेत्री बन गई हैं। राष्ट्रीय तैराकी चैंपियनशिप में किस तैराक ने बैक स्ट्रोक स्पर्धा में नया रिकॉर्ड बनाया है? ठीक है, तो ये बनाया है माना पटेल ने। South Asian football federation championship 2023 का टाइटल किस देश ने जीता है? तो ये हो जाएगा भारत। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य चयनकर्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अजीत अगरकर को। डीजीसीए ने ड्रोन टेक्नोलॉजी के लिए किसके साथ समझौता किया है? ईएसए के साथ। नई दिल्ली में भारत सिक्स जी अलायंस को किसने लॉन्च किया है? तो ये अश्वनी वैष्णव। हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में 146 देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो एक स्थान मिला है। 200 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले पहले पुरुष फुटबॉलर कौन कौन बन गए हैं? तो ये क्रिस्टियानो रोनाल्डो बने हैं। एशियन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय तलवारबाज कौन बनी है? तो ये भवानी देवी। किस खिलाड़ी ने हाल ही में कैनेडियन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीता है?
तो ये मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता है। भारत में हाल ही में किस देश को आईएनएस कृपान उपहार में दिया है भारत ने? तो ये वियतनाम को दिया है। सैफ चैंपियंस 2023 में भारतीय फुटबॉल टीम के कप्तान सुनील छेत्री ने हैट्रिक गोल लगाकर गोल कर पाकिस्तान को फोर जीरो से पराजित किया। तो बताए कि इस वर्ष कौन सी प्रतियोगिता ये थी? तो ये चौदहवीं थी। 21 जून 2023 को दुनिया भर में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया? तो ये नौवां योग दिवस था। हाल ही में कौन अमेरिका में पहली मुस्लिम महिला फेडरल जज बनी है? कौन? तो ये Nusrat Chaudhry. Canada Canada para badminton international 2023 प्रतियोगिता के एकल स्पर्धा में प्रमोद भगत ने कौन सा पदक जीता है? तो ये हो जाएगा आपका रजत पदक। किसने, किसे हाल ही में जर्मन शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? सलमान रुश्दी। यूरोपीय चैंपियनशिप या यूरो 2024 का आयोजन अगले वर्ष कहाँ किया जाएगा, जिसको लेकर हाल ही में इसका शुभंकर टेडी बियर का अनावरण किया गया है? तो ये जर्मनी हो जाएगा। हाल ही में केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर क्या रखा है? पीएम मेमोरियल म्यूजियम एवं लाइब्रेरी सोसाइटी इसका नाम है। हाल ही में भारत के किस राज्य में गेको मिजोरा मेंसिस नामक उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति, तो ये मिजोरम का है, ठीक है, मिजोरम में। किस देश से संबंधित महिला खिलाड़ी नाहिदा खान ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया? तो ये पाकिस्तान की थी। किस देश में फुटबॉल का हीरो इंटर कॉन्टिनेंटल कप 2023 जीता है? तो ये भारत ने। स्पेस एक्स ने किस देश के लिए सतरिया वन नामक एक संचार उपग्रह प्रक्षेपित किया है? तो ये इंडोनेशिया हो जाएगा। भारत के किस राज्य में सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2023 का आयोजन किया जाएगा? तो ये गोवा में है। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने राज्य में पद्म पुरस्कार प्राप्त करने वाले सभी हस्तियों को दस हजार रुपये मासिक पेंशन देने की बात करी है? तो ये हरियाणा है, हरियाणा, ठीक है। हाल ही में किस मई 2023 के लिए दिया गया है किस महिला खिलाड़ी को ICC player of the month दिया जाता है हर मंथ? थिपाचा पुथावोंग को। नेक्स्ट है, गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? 2021 का गांधी शांति पुरस्कार जो है ये किसे सम्मानित? गीता प्रेस है उत्तर प्रदेश का। मध्य प्रदेश का सातवां टाइगर रिजर्व कौन होगा? तो ये हो जाएगा आपका वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज की जोड़ी ने इंडोनेशिया ओपन 2023 के मेंस डबल में कौन सा खिताब जीता है? तो ये स्वर्ण पदक जीता है। किस टीम ने किस देश की टीम ने स्क्वैश विश्व कप 2023 का खिताब जीता है? मिस्र। किस डेनिश खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो ये ईगा स्वितेक ने जीता है। भारत और किस देश के बीच बिजली निर्यात पर समझौता किया गया है? तो ये नेपाल। किस देश की सरकार ने हाल ही में अपने कर्मचारियों के लिए वाई ब्रेक योग एट ऑफिस चेयर नामक पहल शुरू किया है? भारत ने। सिपरी के रिपोर्ट के अनुसार विश्व भर में सबसे ज़्यादा परमाणु हथियार में किस देश ने वृद्धि की है? तो ये चाइना ने किया है। पहली हिंदू अमेरिका शिखर सम्मेलन का आयोजन हाल ही में कैपिटल हिल में किया गया, तो यह कहाँ स्थित है? ये अमेरिका में स्थित है। किस राज्य की सुंदर इमारतों और संरचनाओं के लिए उसे अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल पुरस्कार दिया गया? तो ये तेलंगाना को दिया गया है। किस राज्य में हाल ही में अरुण पोल नामक एक ऐप लॉन्च किया गया है? तो ये हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। बिहू कुह उत्सव मनाया जाता है, बिहू कुह है, ठीक है, तो ये अरुणाचल प्रदेश में। किस भारतीय अमेरिकी को महिला संबंधी मुद्दों के लिए राजदूत नियुक्त किया गया है? तो ये गीता राव गुप्ता को। हाल ही में खबरों में रहा रज महोत्सव का संबंध किससे है? उड़ीसा से है। किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में ईट राइट स्टेशन के प्रमाणन में सम्मानित किया गया? Guwahati railway station. Rajasthan के किस शहर में सीएनजी से संचालित देश की पहली टॉय ट्रेन शुरू हुई है? तो ये उदयपुर हो जाएगा। किसने वर्ष 2023 का इकबाल मसीह पुरस्कार जीता है? तो ये ललिता नटराजन ने। भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में पूर्वोत्तर में कहाँ अपना क्षेत्रीय कार्यालय घोषित किया है? तो ये कोहिमा, नागालैंड। कौन सा विश्वविद्यालय दो हज़ार तेईस चौबीस शैक्षणिक सत्र में हिंदू अध्ययन केंद्र स्थापित करेगा? तो ये दिल्ली विश्वविद्यालय। कौन सा राज्य हाल ही में स्थापित पवन ऊर्जा क्षमता के मामले में शीर्ष पर है? शीर्ष पे है गुजरात पहुंच गया है। एडीबी और भारत ने किस राज्य में बागवानी को बढ़ाने के लिए 130 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है? हिमाचल प्रदेश ने। किस देश ने हाल ही में पत्र भारतीय पत्रकारों को देश छोड़ने के लिए, तो ये चाइना ने, ठीक है, चाइना हो जाएगा यहाँ। अब आगे देखते हैं। किस शहर की पुलिस ने 14 जून 2023 को नो हॉर्निंग डे घोषित किया? तो ये मुंबई हो जाएगा। एक अनुमा एक रिपोर्ट के अनुसार डिजिटल भुगतान के मामले में कौन सा देश शीर्ष पे पहुंच गया है? तो ये आपका हो जाएगा भारत। कहाँ दुनिया के गुप्तचर प्रमुखों की गुप्त बैठक आयोजित हुई है? तो ये सिंगापुर में। खबरों में रहा अमचांग वन्य जीव अभयारण्य, ये कहाँ है? असम में है।
हाल ही में आयोजित Asian under twenty athletic championship 2023 की पदक तालिका में भारत कौन से स्थान पे है? तो भारत तीसरे स्थान पे है। महिला जूनियर एशिया कप हॉकी का खिताब जीता है तो ये भारत ने। हाल ही में भारत में चौथा सबसे बड़ा निवेशक बनकर उभरा है तो यूएई, ठीक है, यूएई हो जाएगा। अब आगे देखेंगे टेनिस के इतिहास में सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम, जो ग्रैंड स्लैम होता है, खिताब जीतने वाले पुरुष खिलाड़ी बन गए हैं तो ये नोवाक जोकोविच बन गए हैं। ट्विटर पर 2.5 करोड़ फॉलोअर वाले देश के पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बने हैं। नेक्स्ट देखेंगे Tata institute of fundamental research ने हाल ही में किस नाम से एक कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो ये हो जाएगा विज्ञान विदुषी। भारत और मालदीव के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स एक्वेरियम का बारहवां संस्करण ये कहाँ पे हुआ है? तो ये चौबटिया में हुआ है। एक लाख रुपए प्रति शेयर का आंकड़ा छूने वाला भा, पहला भारतीय स्टॉक कौन बन गया है? तो ये एम आर एफ बन गया, एम आर एफ। भारत और न्यूजीलैंड के बीच पहली गोलमेज संयुक्त बैठक हाल ही में कहाँ आयोजित की गई है? तो ये नई दिल्ली में। स्टेट ऑफ इंडियाज एनवायरनमेंट 2023 इन फिगर रिपोर्ट में पर्यावरण के क्षेत्र में पहला स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है तेलंगाना, ठीक है, तेलंगाना। किसे हाल में भारत के सबसे वैल्यूएबल ब्रांड का खिताब मिला है? तो ये मिला है टाटा ग्रुप को। जारी हाल ही में जारी पांचवा खाद्य राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2023-24 के तहत बड़े राज्यों में पहला स्थान मिला है तो ये केरल को मिला है। सागर परिक्रमा के सातवें चरण की शुरुआत किनके द्वारा की गई है? तो ये पुरुषोत्तम रूपाला के द्वारा। जिला सुशासन सूचकांक जारी करने वाला देश का पहला राज्य या यूटी है तो ये हो जाएगा जम्मू कश्मीर। हाल ही में किसके द्वारा sustainable green airport mission launch किया गया है? तो ये भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के द्वारा। नेक्स्ट देखेंगे किसके द्वारा हाल ही में जूली लद्दाख नामक आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया गया है? तो ये नौसेना। किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो ये हो जाएगा नोवाक जोकोविच ने। किस क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो ये ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया। कौन सा भारतीय राज्य हाल ही में खुद की इंटरनेट ब्रॉडबैंड सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो ये केरल है।
हाल ही में जारी हुई 2023 की राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क में किसे ओवरऑल रैंकिंग में पहला स्थान हासिल हुआ है? तो ये आपका हो जाएगा आईआईटी मद्रास को हासिल हुआ है। सी है आंसर। महाराष्ट्र राज्य के किस जिले का नाम बदलकर अहिल्याबाई होलकर नगर रखा गया? तो ये है अहमदनगर। विश्व मौसम विज्ञान संगठन की प्रथम महिला महासचिव बनी है तो ये सेलेस्टे साउलो बनी है। Men's hockey junior Asia cup 2023 का खिताब जो है किसने जीता है? तो ये जीता है भारत ने। पुणे महाराष्ट्र में आयोजित राष्ट्रीय जूनियर रग्बी बालक प्रतियोगिता में बिहार किस टीम को फाइनल में हराकर चैंपियन बना है? तो ये हो जाएगा राजस्थान को हराकर। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत दो दिवसीय विज्ञान ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये भोपाल में किया गया। G twenty digital economy working group की तीसरी बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये पुणे में। हाल ही में महिला ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन तमिलनाडु के किस शहर में हुआ है? तो ये महाबलीपुरम में हुआ है। किस देश में एशिया कप 2023 का आयोजन किया गया था? तो ये तो यहाँ पे पाकिस्तान और श्रीलंका होगा। नेक्स्ट है, हाल ही में आयोजित चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश को सम्मानित किया गया है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जेलों का नाम सुधार कर बदल कर सुधार गृह किया है? तो ये उत्तर प्रदेश हो जाएगा। कौन सा राज्य हाल ही में धर्मांतरण विरोधी कानून को समाप्त करेगा? तो ये कर्नाटक। किसने हाल ही में एलिजाबेथ लॉन्गफोर्ड पुरस्कार जीता है? तो ये हो जाएगा आपका रामचंद्र गुहा ने। ब्रिटेन के वरिष्ठ राजनयिक जेन मैरियट को किस देश में पहली महिला दूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये पाकिस्तान हो जाएगा। दो जून को भारत के किस राज्य ने अपना दसवां स्थापना दिवस मनाया? तो ये तेलंगाना। किस देश से संबंधित लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनो ने इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 जीता है? तो ये बुल्गारिया की हैं। कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण ई शासित राज्य बना है? तो ये केरल हो जाएगा। डीआरडीओ द्वारा हाल ही में अग्नि प्राइम बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ से किया गया है? तो ये उड़ीसा से। कितने वर्षों के बाद भारत में मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा? तो ये आपका है सत्ताईस वर्ष बाद। भारत फ्रांस यूएई के बीच संयुक्त समुद्री अभ्यास हाल ही में कहाँ आयोजित किया गया? तो ये ओमान की खाड़ी में। जर्मनी में आयोजित आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2023 की पदक सूची में भारत कितने पदक के साथ कौन से स्थान पर तो ये पंद्रह पदक के साथ पहले स्थान पर रहा। अरब सागर में उठे बिपरजॉय साइक्लोन का नाम किस देश द्वारा रखा गया? बांग्लादेश के द्वारा। किस राज्य सरकार ने नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना शुरू किया है? तो ये उत्तर प्रदेश। निम्नलिखित में से किस भारतीय अमेरिकी को हार्वर्ड हार्वर्ड विश्वविद्यालय के वित्त विभाग का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये रितु कालरा को, रितु कालरा। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की अस्थायी समिति की आठवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई है? नई दिल्ली में। हाल ही में जारी राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क 2023 में इंजीनियरिंग संस्थानों की सूची में कौन शीर्ष पे रहा? तो ये हो जाएगा आईआईटी मद्रास। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए हैं डेनिस फ्रांसिस नियुक्त हुए हैं। सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी द्वारा किस राज्य में हाल ही में 1450 करोड़ रुपए की चार परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया? असम में। किनके द्वारा हाल ही में गुजरात में भारत के पहले lithium ion cell manufacturing giga factory स्थापित करने की हुई है? तो ये हो जाएगा टाटा ग्रुप। किस देश के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी ने भारतीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार Grand Order of the Chain of the Yellow Star से सम्मानित किया गया है? तो ये सूरीनाम। पाँच जून 2023 को विश्व पर्यावरण दिवस की कौन सी वर्षगांठ? तो ये पचासवीं वर्षगांठ मनाई गई। हाल ही में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कहाँ आयोजित किया गया? तो ये उत्तर प्रदेश में। किस राज्य का सांची शहर जो है भारत का पहला सौर शहर बनेगा? तो ये मध्य प्रदेश। भारत का पहला कार्बन तटस्थ गांव कहाँ विकसित किया गया है? तो भिवंडी, महाराष्ट्र में। किस बैंक ने हाल ही में सौ डेज सौ पे अभियान शुरू किया है? तो ये आरबीआई ने। किस देश ने 2030 तक चंद्रमा पर इंसान को भेजने की योजना तैयार की है? तो ये चाइना, चाइना ने किया है। भारत और किस देश के बीच अल मोहद अल हिंदी 2023 नौसेना अभ्यास आयोजित किया गया? तो ये सऊदी अरब हो जाएगा। किस देश ने हाल ही में 2025 को विशेष पर्यटन वर्ष के रूप में मनाए जाने का फैसला किया है? तो ये नेपाल हो जाएगा। कहाँ अवस्थित हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया किया गया है? तो ये ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। भारत सरकार ने हाल ही में चक्रवात से प्रभावित किस देश में राहत और बचाव के लिए ऑपरेशन करुणा शुरू किया है? तो ये हो जाएगा म्यांमार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश के सर्वोच्च सम्मान Companion of Order of Fiji से सम्मानित किया है? तो फिजी।
फिजी का है। आईपीएल 2023 का खिताब किसने जीता है? चेन्नई सुपर किंग। किस राज्य ने प्रधानमंत्री जनधन योजना का 100 परसेंट कवरेज हासिल किया है? तो ये तेलंगाना ने। किस देश ने टेफून लॉन्च किया है जो कम दूरी के बैलिस्टिक मिसाइल है? तो ये तुर्की हो जाएगा। नेक्स्ट छिहत्तरवीं विश्व स्वास्थ्य सभा का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का शुभ आरंभ कहाँ हुआ है? उत्तर प्रदेश में हुआ। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला कौन थी? तो ये हो जाएगा रयाना बरबानी, रयाना बरबानी। हाल ही में किसे त्रिपुरा राज्य पर्यटन के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये हो जाएगा सौरभ गांगुली, ठीक है, सौरभ गांगुली को हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है। किस टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो ये डेनिल मेदवेदेव ने जीता है। किसे भारतीय सेना के नए मास्टर जनरल सस्टेनेंस के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये हो जाएगा अमरदीप सिंह औजला को। केंद्र सरकार ने किरण रिजिजू के आधार के स्थान पर किसे भारत का नया कानून मंत्री नियुक्त किया है? तो ये अर्जुन राम मेघवाल को। हाल ही में सीधा रमैया जो है किस दक्षिणी राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? तो ये कर्नाटक के बने हैं। किस रोग के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से प्रतिवर्ष 16 मई को देश में, देश भर में एक राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है? तो ये हो जाएगा डेंगू। डेंगू के लिए ये 16 मई को मनाया जाता है। 16 मई 2023 को किस भारतीय राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया है? तो ये सिक्किम हो जाएगा, सिक्किम। किसे माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर की नई सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? लिंडा याकारिनो को, लिंडा याकारिनो। अब तक आईपीएल में अब तक सबसे तेज अर्धशतक तेरह गेंद पर अर्धशतक लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं, तो ये यशस्वी जायसवाल बने हैं। फैशन ब्रांड गुची की पहली इंडियन ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बन गई हैं, तो ये आलिया भट्ट बनी है। हाल ही में किस खिलाड़ी ये अप्रैल के लिए ICC player of the month जो है ये नारुमोल चैई को दिया गया है। किस पुरुष खिलाड़ी ने अप्रैल के लिए जीता है ये ICC player of the month? तो ये हो जाएगा फखर जमान। नेक्स्ट देखेंगे किस पुरुष खिलाड़ी ने 2023 का Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार जीता है? तो ये लियोनल मेसी ने जीता है। हाल ही में पुलित्जर पुरस्कार 2023 के विजेताओं की घोषणा हुई, तो ये पुरस्कार जो है किस क्षेत्र में दिया जाता है? पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। किस देश से संबंधित महिला खिलाड़ी शबनीम इस्माइल ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया, दक्षिण अफ्रीका की हैं। हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 के 180 देशों में भारत को स्थान मिला है, कौन सा? तो एक सौ इकसठवां स्थान मिला है। किसे अतन कुमार दास के स्थान पर बैंक ऑफ इंडिया का नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? तो ये हो जाएगा रजनीश कर्नाटक। प्रतिवर्ष एक मई को किन दो राज्यों का स्थापना दिवस? तो ये महाराष्ट्र और कर्नाटक, सॉरी महाराष्ट्र और गुजरात है, ठीक है, महाराष्ट्र और गुजरात। चीन के प्रथम विश्व शतरंज चैंपियन खिलाड़ी बने हैं तो ये डिंग लिरेन बने हैं, ठीक है, Ding Liren. Cycling federation of India के नए अध्यक्ष ये पंकज सिंह बने हैं। फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? राजकुमार राव को। बी बीआरओ सीमा सड़क संगठन का ने किसे भारत का प्रथम गांव नियुक्त किया है? माड़ा, ये कहाँ है? उत्तराखंड में। किस राज्य में भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया गया है? तो ये केरल में किया गया है। हाल ही में रा, राज्य सुशासन नियमन को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य बन गया है तो ये महाराष्ट्र बन गया है। किस देश ने रिकॉर्ड तेरहवीं बार बैडमिंटन सुदीरमन कप 2023 का खिताब अपने नाम किया है? तो ये चाइना ने किया है। किस प्रेस ने रूस यूक्रेन युद्ध की अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए प्रतिष्ठित पुलित्जर पुरस्कार 2023 जीता है? तो ये हो जाएगा न्यूयॉर्क टाइम्स। जलवायु परिवर्तन पर 1 से 2 मई 2023 को पिट्सबर्ग जलवायु संवाद 2023 कहाँ आयोजित किया गया? तो ये बर्लिन जर्मनी, ठीक है, बर्लिन जर्मनी। भारत के किस स्टार खिलाड़ी ने दोहा डायमंड लीग 2023 का खिताब अपने नाम किया है? तो ये नीरज चोपड़ा ने किया है। तीर्थयात्रियों को मुफ्त हवाई सेवा यात्रा करने वाला कराने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है तो ये मध्य प्रदेश है। बीसीसीआई द्वारा किसे हाल ही में इंडियन क्रिकेट टीम का किट स्पॉन्सर घोषित किया गया है? तो ये हो जाएगा आपका एडिडास। भारत के किस राज्य में हाल ही में सबसे बड़े स्काई वॉक पुल का उद्घाटन किया गया है? तो ये तमिलनाडु हो जाएगा। किस जगह पर अवस्थित हुसैन सागर झील के किनारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 125 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो हैदराबाद में। तुलजा भवानी मंदिर ये कहाँ पे है? महाराष्ट्र में स्थित है। भारतीय रिजर्व बैंक ने कितने रुपए के नोटों की वापसी की है? तो ये आपका हो जाएगा 2000 रुपए के। भारतीय सेना के गुजरात कोर ने हाल ही में किस राज्य में जल राहत नामक संयुक्त बाढ़ राहत अभ्यास शुरू किया है? तो ये असम हो जाएगा। टाटा ट्रस्ट के चेयरमैन एन चंद्रशेखर को किस देश के सर्वोच्च सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया है? तो ये किस देश का है?
तो ये फ्रांस का है, ठीक है, फ्रांस का। 8 मई 2023 को केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा भारतीय वायुसेना के पहले विरासत केंद्र का शुभ आरंभ किया है? तो ये चंडीगढ़ हो जाएगा, ए है इसका आंसर। भारतीय नौसेना के एक सबसे पुराने लैंडिंग पोत को 36 साल की सेवाओं के बाद सेवामुक्त किया गया, तो इस पोत का नाम क्या है? तो इस पोत का जो नाम है ये है आईएनएस मगर। किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन रोजगार योजना शुरू किया गया है? तो ये हो जाएगा उत्तराखंड। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोविड नाइन्टीन वैश्विक स्वास्थ्य आपातकाल की समाप्ति होने की घोषणा की है, तो इस तिथि जो है कौन सी तिथि को किया है? 5 मई 2023 को। राष्ट्रीय विनिर्माण नवाचार सर्वेक्षण में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की सबसे अभिनव राज्य का स्थान मिला है? तो ये कर्नाटक हो जाएगा। किसने हाल ही में सत्रहवें कमांडर इन चीफ के रूप में पदभार संभाला है? साजू बालकृष्णन ने। हाल ही में अखिल भारतीय नाट्य परिषद का अध्यक्ष ये प्रशांत दामले को चुना गया है। कहाँ हाल ही में उड़ने वाली मछली, सॉरी छिपकली, ठीक है, उड़ने वाली छिपकली की नई प्रजाति तो ये मिजोरम में मिली है। किस बंदरगाह को हाल ही में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए सर्वानंद सोनोवाल ने सागर श्रेष्ठ सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये कोचिन बंदरगाह। हाल ही में कौन सा देश इच्छा मृत्यु को वैध घोषित करने वाला दुनिया का सातवां राज्य बन गया है? तो ये बन गया है पुर्तगाल बन गया है। सी था इसका आंसर, पुर्तगाल हो जाएगा। नेक्स्ट है, वाणिज्यिक मंत्रालय के सर्वेक्षण के अनुसार कौन सा देश हाल ही में भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यातक बन गया है? तो ये नीदरलैंड है। बुपला प्रणीत हाल ही में भारत के बाईसवें ग्रैंड मास्टर बने, तो ये कहाँ के हैं? ये तेलंगाना के हैं। किस देश ने हाल ही में 2023 में पोलियो से पहली मौत की पुष्टि की है? तो ये अफगानिस्तान ने। किस राज्य ने हाल ही में तेरहवां हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीता है? तो ये जीता हरियाणा ने। संघ लोक सेवा आयोग के चेयरमैन बने हैं मनोज सोनी। डिजिटल सेवाओं के लिए लॉन्च किया गया हिम डेटा पोर्टल का संबंध किस राज्य से है? तो ये हिमाचल प्रदेश। हाल ही में किन दो देशों के बीच संयुक्त अभ्यास समुद्र शक्ति का चौथा संस्करण आयोजित किया गया है? तो ये भारत और इंडोनेशिया के बीच। किस राज्य सरकार ने गीता कार्मिकुला बीमा योजना शुरू किया है? तो ये आपका हो जाएगा तेलंगाना। सौरमंडल के दूसरे सबसे बड़े ग्रह शनि की बासठ नए उपग्रहों की खोज की गई है। तो अब शनि के पास कितने उपग्रह हो गए हैं? तो अब शनि के पास 145 उपग्रह हो गए हैं। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार श्रीलंका जो है पर्यटन क्षेत्र में किस देश के पर्यटकों ने सर्वाधिक उपस्थिति दर्ज की? तो ये भारत के पर्यटकों ने। जम्मू कश्मीर के बाद किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा लिथियम का भंडार मिला है? तो ये मिला है राजस्थान में। नेक्स्ट देखेंगे, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 9 मई 2023 को राष्ट्रपति भवन में आयोजित रक्षा अलंकरण समारोह में कितने लोगों को कीर्ति चक्र से सम्मानित किया है? तो ये आठ लोगों को। कितने वर्षों के बाद 2023 में एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप में भारत ने पुरुष युगल में स्वर्ण पदक जीता है? ठीक है, तो ये हो जाएगा अंठावन वर्षों के बाद। किस देश में सीतवे बंदरगाह का संचालन किया गया है? तो ये म्यांमार में। बच्चों के लिए डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने वाला पहला राज्य बन गया है बच्चों के लिए उत्तर प्रदेश है। खबरों में रहा प्रोजेक्ट संजय का संबंध है तो ये भारतीय सेना से संबंधित है। 6 मई 2023 को भारत और किस देश के बीच भोलागंज में पहले बॉर्डर हाट का उद्घाटन किया गया है? तो ये बांग्लादेश के साथ हुआ है। 15 मई 2023 को परिवार और जनसांख्यिकी परिवर्तन थीम के साथ कौन सा दिवस मनाया गया? तो ये अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया गया। भारतीय मूल के किस अमेरिकन को महिला संबंधी मुद्दों के लिए अमेरिकी दूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा गीता राव गुप्ता को। पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने हाल ही में किस देश के पूर्व ऑलराउंडर खिलाड़ी जो है ग्रांट ब्रैडमन को नया कोच नियुक्त किया है? तो ये न्यूजीलैंड के हैं। कहाँ में मुल्लम मोनलम चेन्नमो, ये कहाँ का उत्सव है? मोनलम चेन्नो ये लेहा लेह का है। किस प्रौद्योगिकी संस्थान ने पानी के नीचे संचार के लिए प्रौद्योगिकी विकसित करने के लिए डीआरडीओ के साथ समझौता किया है? आईआईटी मद्रास ने। किस शहर में पुलिस ने हाल ही में स्टे इन योर लेन अभियान शुरू किया है? तो ये शारजाह, शारजाह में। नेक्स्ट देखेंगे, 18 से 20 मई 2023 तक तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय एक्सपो 2023 का आयोजन नई दिल्ली में हुआ। मलयालम भाषा में स्नातकोत्तर करने वाली पहली महि-, मुस्लिम महिला जो है इन निधन हो गया। नबीसा उस उमाल नाम था, नबीसा उमाल। नेक्स्ट है, ताशकंद में आयोजित एशिया कप चरण दो तीरंदाजी विश्व रैंकिंग टूर्नामेंट में भारत जो है चौदह पदक जीतकर कौन से स्थान पर रहा? पहले स्थान पे। लव इन द नाइन्टीज नामक फिल्म तागिन समुदाय पर बनी पहली फिल्म है, तो इसका संबंध किस राज्य से है? अरुणाचल प्रदेश से। भारतीय मूल के किस अमेरिकन को हाल ही में अमेरिका में घरेलू नीति सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नीरा टंडन। फिच रेटिंग ने वित्तीय वर्ष 2023-24 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितना परसेंट रहने का बताई है? तो ये six point zero percent, six percent. Next है, किसके द्वारा हाल ही में पोषण भी पढ़ाई भी नामक अभियान शुरू किया गया है? स्मृति ईरानी के द्वारा। 12-13 मई 2023 को ढाका बांग्लादेश में महासागर सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा, कौन सा संस्करण था? छठा संस्करण था। चलने का अधिकार लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है, तो ये पंजाब बन गया है, ठीक है।
पर्यटन स्थलों पर स्वच्छता बरकरार रखने के लिए किस राज्य की पुलिस ऑपरेशन मर्यादा नामक एक विशेष अभियान चला रही है? तो ये उत्तराखंड का। हाल ही में चर्चा रहा में रहा फ्यूगो ज्वालामुखी, तो ये किस देश में अवस्थित है फ्यूगो? तो ये आपका हो जाएगा ग्वाटेमाला, ठीक है, ग्वाटेमाला में। ईरान के जेल में कैद किस महिला पत्रकार को UNESCO world free press freedom prize 2023 से सम्मानित किया गया? तो ये सारे ही हैं, नीलोफर हमीदी, नरगिस मोहम्मदी, इलाहे मोहम्मदी, डी है इसका आंसर। बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवात मो तूफान जो था मोचा या मोखा, ये किस देश के द्वारा नाम दिया गया है इसको? तो ये यमन के द्वारा। हाल ही में एंटोनियो कार्बाजल का निधन हो गया, ये किससे संबंधित है? तो ये फुटबॉल से। किस कंपनी ने हाल ही में आईसीसी के ग्लोबल स्पॉन्सर के रूप में भारत पे की जगह ली है? तो ये आपका हो जाएगा मास्टर कार्ड ने लिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के अवसर पर 11 मई 2023 को कितने करोड़ रुपए की वैज्ञानिक परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया है? तो ये अंठावन सौ करोड़ रुपए। किस राज्य सरकार ने सी हैरियर संग्रहालय का उद्घाटन किया है? तो ये आंध्र प्रदेश ने किया है। भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? योगी आदित्यनाथ को। Laureus world sportsman of the year award और world team of the year award दोनों हासिल करने वाले पहले एथलीट बन गए हैं। लियोनल मेसी बन गए हैं, ये अर्जेंटीना के हैं। सिपरी के रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश वैश्विक सैन्य व्यय में शीर्ष पर रहा है? तो ये है अमेरिका। फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023 किसने जीता है? तो ये जीता है उड़ीसा ने। नाटो द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा साइबर रक्षा अभ्यास लॉक्ड शील्ड 2023 कहाँ आयोजित किया गया? ये तेलिन एस्टोनिया में। हाल ही में प्रकाश सिंह बादल का निधन हो गया, किस राजनीतिक दल से संबंधित है? शिरोमणि अकाली दल से। कोप इंडिया 2023 वायु अभ्यास जो होता है, किन दो देशों ने इसमें भाग लिया है? भारत और अमेरिका। किस देश ने रतन टाटा को अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया है? तो ऑस्ट्रेलिया ने। भारत के पहले गांव को किस नाम से जाना जाएगा? माना उत्तराखंड का है। विश्व बैंक के लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? अड़तीसवां। बाईस अप्रैल को किस थीम के साथ विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया? तो ये है हमारे ग्रह में निवेश करें। किस देश से संबंधित प्रसिद्ध लेखक तारिक फतेह का निधन हो गया? तो ये ये पाकिस्तान के थे। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है, तो ये अब 24 अप्रैल को। टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज 7000 रन बनाने वाले भारतीय बन गए हैं, तो ये विराट कोहली। भारत सरकार ने किस युद्धग्रस्त देश में फंसे हुए लगभग 500 भारतीयों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन कावेरी, तो ये सूडान में फंसे हुए लोगों के लिए चलाया था। दुनिया के 10 सबसे अमीर शहरों की सूची में कौन शीर्ष पे रहा? ये न्यूयॉर्क है। स्टार स्पोर्ट्स ने किस क्रिकेटर को अपना बिलीव एम्बेसडर बनाया है? तो ये ऋषभ पंत को। हाल ही में जल बजट अपनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो ये केरल हो गया है। किस राज्य ने एक पंचायत एक खेल मैदान योजना शुरू किया है? ये भी केरल ने। आईपीएल 2023 का फाइनल मैच किस मैदान पर खेला गया है? तो ये नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद। कौन सा भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान जल्द ही अफ्रीकी देश तंजानिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित करेगा? तो ये आपका हो जाएगा आईआईटी मद्रास। राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन के नए अध्यक्ष बने हैं तो ये अरुण सिन्हा बने हैं। वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी बन गई है तो ये दीपिका मिश्रा बनी है। किस राज्य की विधानसभा में फैक्ट्री संशोधन अधिनियम 2023 पारित किया गया है? तो ये तमिलनाडु में। हुरुन द्वारा जारी ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 में कौन शीर्ष पे रहा? तो ये हो जाएगा अमेरिका। हाल ही में किस सुंदरी ने फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज पहना है? तो ये नंदनी गुप्ता। 15 अप्रैल 2023 को किस राज्य ने अपना पचहत्तरवां जन्म बनाया? तो ये हिमाचल प्रदेश। आईपीएल में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं तो ये कागिसो रबाडा। पूरे भारत में 14 अप्रैल को किस महापुरुष की जयंती मनाई गई है? तो ये भीमराव अंबेडकर। लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये हो जाएगा आशा भोसले को। नेक्स्ट देखते हैं किस पुरुष क्रिकेटर को ICC player of the month March के लिए दिया गया था? तो ये साकिब अल हसन को। किस शहर में भारत का पहला three D printed post office खोला जाएगा? तो ये बेंगलुरु में खोला जाएगा। हाल ही में किस देश ने अपना पहला operational earth observation satellite Taifa one launch किया है? तो ये केन्या ने। विश्व का पहला एशियाई गिद्ध संरक्षण केंद्र कहाँ स्थापित हो रहा है? तो ये उत्तर प्रदेश में। दुनिया के सबसे बड़े और शक्तिशाली रॉकेट स्टारशिप की लॉन्चिंग फेल हो गई, तो इसे किसने लॉन्च किया था? स्पेस एक्स ने लॉन्च किया था। किसे प्रवासी भारतीय सम्मान से सम्मानित किया गया है? राज सुब्रमण्यम को। साथी पोर्टल जो है और मोबाइल ऐप किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? कृषि मंत्रालय के द्वारा। भारतीय सेना ने सैन्य कर्मियों को चीनी भाषा का प्रशिक्षण देने के लिए किस यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है? तो ये आपका हो जाएगा तेजपुर यूनिवर्सिटी असम के साथ। भारत की पहली semi high speed regional rail का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो ये हो जाएगा रैपिड एक्स। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने ऑनलाइन गैम्बलिंग पर प्रतिबंध लगाने वाला विधेयक पास किया है?
ये हो जाएगा तमिलनाडु। कजाकिस्तान के अस्ताना में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 में भारत जो है कुल कितने पदक अपने नाम कर सातवें स्थान पर रहा? तो ये चौदह। सात अप्रैल को किस थीम के साथ विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया? तो ये आपका हो जाएगा हेल्थ फॉर ऑल। नेक्स्ट देखेंगे अमेरिका में ने यूक्रेन के छत्तीसवें सुरक्षा पैकेज के तौर पर कितने अमेरिकी डॉलर, तो 325 अमेरिकी डॉलर की घोषणा की है। नेशनल क्वांटम मिशन के तहत कितने करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं? तो ये हो जाएगा छः हज़ार करोड़, छः हज़ार करोड़ रुपए। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है Wisden cricketer of the year चुने जाने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं हरमनप्रीत कौर। राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन के तहत कितने करोड़ रुपए की परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है? तो ये हो जाएगा 638 करोड़। किस केंद्रीय मंत्री ने नई दिल्ली में युवा पोर्टल लॉन्च किया है? तो ये डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। एप्पल कंपनी ने भारत में अपना पहला जो स्टोर है किस शहर में लॉन्च किया है? तो ये हो जाएगा मुंबई में। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम मित्रा पार्क का उद्घाटन किया है? तो ये दोनों ही हो जाएगा हरदोई और लखनऊ। किस केंद्रीय मंत्री ने संगठन से समृद्धि अभियान की शुरुआत की है? तो ये गिरिराज सिंह ने। G twenty digital economy working group की बैठक किस शहर में की गई है? तो ये हैदराबाद हो जाएगा। अज्ञात शवों की पहचान के लिए डीएनए डेटाबेस तैयार करने वाला पहला राज्य बन गया है, तो ये हिमाचल प्रदेश बन गया। हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार फसल बीमा योजना के कार्यान्वयन में कौन सा राज्य शीर्ष पे रहा? तो ये कर्नाटक। नाटो का इकतीसवां जो है सदस्य बना है, ये फिनलैंड बना है। पुरुषों की टी ट्वेंटी क्रिकेट में अंपायरिंग करने वाली प्रथम महिला बनी है किम कॉटन। चुनाव आयोग ने कहा पहली बार वोट फ्रॉम होम की शुरुआत किया है? कर्नाटक में। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के स्थापना दिवस एक अप्रैल को मनाया जाता है। हाल ही में जारी संयुक्त राष्ट्र विश्व जनसंख्या रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या, तो भारत की जनसंख्या एक सौ बयालीस पॉइंट एट सिक्स करोड़ है। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया से खबरों में रहा इल्सा, तो इल्सा क्या था? इल्सा एक चक्रवाती तूफान था। किस ट्रांसजेंडर को बिहार राज्य चुनाव स्टेट आइकन बनाया गया है? तो ये मोनिका दास। ऑटोमोबाइल कंपनी ने online retail sales platform wheels on web launch किया है, तो ये टोयोटा ने लॉन्च किया है। आईपीएल 2023 में शतक लगाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं वेंकटेश अय्यर। भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी वर्किंग ग्रुप की सभी बैठक जो है ये वाराणसी में आयोजित की गई थी। किस देश ने अपने आखिरी तीन परमाणु रिएक्टर को भी बंद कर दिया? तो ये जर्मनी ने किया है। कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बन गया है? तो ये यूएसए बन गया है। हाल ही में किस राज्य के कम्बम कम्बम अंगूर को जीआई टैग मिला है? तो ये हो जाएगा तमिलनाडु। पहली बार अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का ट्रायल किस शहर में किया गया? तो ये ये आपका हो जाएगा किस शहर में किया गया? कोलकाता में। भारत ने महिला एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में कुल कितने पदक जीते हैं भारत ने? तो इसमें सात पदक जीते हैं, डी था आंसर। किस कंपनी को हाल ही मिनी रत्न कैटेगरी वन का दर्जा दिया गया है? ये दिया गया है solar energy corporation of India. भारतीय नौसेना ने सिक्योर मेरीटाइम कम्युनिकेशन विकसित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट के साथ। ट्रांसजेंडर समुदाय को किस राज्य सरकार ने ओबीसी का दर्जा ओबीसी का दर्जा दिया है? तो ये आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश में दिया गया है। किस देश ने क्रिप्टो फर्मों को लाइसेंस देने की पहल शुरू की है? तो ये अल सल्वाडोर ने। पशु संरक्षण के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने हाल ही में ए हेल्प कार्यक्रम शुरू किया है? तो ये हो जाएगा उत्तराखंड। रिपोर्ट के अनुसार देश में बाघों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? तो ये हो इकतीस सड़सठ, तीन हज़ार एक सौ सड़सठ हो गई है। किस पॉलिटिकल पार्टी को हाल ही में नेशनल पार्टी का दर्जा मिला है? आम आदमी पार्टी को मिला है। आईपीएल में तेज, सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले भारतीय बन गए हैं तो ये हर्षद पटेल बन गए हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हाल ही में किस प्रदेश में वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम लॉन्च किया है? तो आपका हो जाएगा ये अरुणाचल प्रदेश। आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये डेविड वार्नर बने हैं। किस भारतीय अमेरिकी गणितज्ञ को सांख्यिकी में 2023 का अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सी राधाकृष्ण राव को। ग्लोबल वॉचडॉग द्वारा जारी freedom in the world index 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे कम आज़ाद जो देश है इसको दर्जा मिला है किसको? तिब्बत को मिला है। ठीक है, तिब्बत को। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा बोरोक्सा ऐप को लॉन्च किया गया है। तो ये किससे संबंधित है? ये महिला सुरक्षा से। किस राज्य ने हाल ही में महात्मा ज्योतिबा फुले की जयंती को सार्वजनिक अवकाश के रूप में किया है? तो ये राजस्थान के द्वारा किया गया है। ठीक है, राजस्थान के द्वारा। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने किस देश में अपनी यात्रा के दौरान तुलसी घाट बहाली परियोजना शुरू किया है? तो युगांडा में। किस भारतीय को हाल ही में टाइम हंड्रेड पोल का विजेता चुना गया है? ये शाहरुख खान को। फीफा विश्व रैंकिंग 2023 में कौन शीर्ष पर रहा? तो ये अर्जेंटीना रहा। वाराणसी किस उत्पाद को जीआई टैग मिला है? तो बनारसी पान, बनारसी लंगड़ा पान, ये दोनों ही हो जाएगा। भारत के किस स्पेस स्टार्टअप ने three D printed cryogenic engine का सफल परीक्षण किया है? स्काई रूट एरोस्पेस ने। नेक्स्ट देखेंगे, डोप टेस्ट में फेल होने के कारण किस महिला वेट लिफ्टर पर चार साल का प्रतिबंध लगाया गया? तो ये संजीता चानू हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष पे रहा? तो ये कर्नाटक हो जाएगा। किसे tree cities of the world के रूप में मान्यता दी गई है? तो ये मुंबई को दी गई है। H three N eight bird flu से दुनिया की पहली मौत किस देश में दर्ज की गई है? तो ये चाइन में, चाइना में। किस बैंक ने हाल ही में स्टार्टअप्स के लिए अपनी पहली ब्रांच खोली है? तो ये हो जाएगा State Bank of India. World Bank ने वित्त वर्ष 2024 के लिए भारत के विकास दर को 6.6 परसेंट से घटाकर कितना कर दिया है? 6.30 परसेंट। नासा ने अपने चंद्र मिशन आर्टेमिस टू के लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों के नाम की घोषणा की है? नासा ने चार। हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्कूल चलो अभियान 2023 शुरू किया है? उत्तर प्रदेश ने। किस कंपनी ने हाल ही में कराईकल पोर्ट का अधिग्रहण किया है? अदानी ग्रुप ने। नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में नियुक्त हुए हैं, ये अमित क्षेत्रीय नियुक्त हुए हैं। कौन सा राज्य हंड्रेड परसेंट विद्युतीकृत रेलवे नेटवर्क वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? हरियाणा। प्रोजेक्ट आकाश तीर के तहत रक्षा मंत्रालय ने किसके साथ एक समझौता किया है? भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा। एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत कब तक दुनिया का सबसे बड़ा सौर निर्माता बन जाएगा? तो ये 2026 तक। पहले इंटरनेशनल क्वांटम कम्युनिकेशन कॉन्क्लेव का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो ये हो जाएगा डी, नई दिल्ली में। आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में क्षेत्रीय स्तर पर खोज और बचाव अभ्यास का संचालन किया गया है, तो ये इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। आईएनएस चिल्का से अग्निवीरों के पहले बैच की पासिंग आउट परेड में मुख्य अतिथि कौन सा है? तो ये एडमिरल आर हरि कुमार। विश्व के सबसे ऊंचे रेलवे पुल चिनाब पुल की ऊंचाई कितनी है? तो ये तीन सौ उनसठ मीटर है। 26 मार्च 2023 को इसरो द्वारा लॉन्च किए गए वन वेब इंडिया मिशन टू के लिए इस्तेमाल किए गए लॉन्च वाहन का नाम क्या रखा गया? तो ये L V M three M three. Asia के सबसे बड़े ट्यूलिप गार्डन का नाम क्या है? तो ये हो जाएगा इंदिरा गांधी मेमोरियल। किस हाई कोर्ट ने हत्या के केस में जमानत याचिका पर सुनवाई के दौरान आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैट जीपीटी का प्रयोग किया है? तो ये पंजाब और हरियाणा। हाल ही में किसे केरल में सर्वोच्च नागरिक सम्मान केरल ज्योतिष सम्मानित किया गया है? एम टी वासुदेवन नायर को। अच्छा चलिए आगे। संगीत अकादमी द्वारा संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए किसे किसे चुना गया है? तो ये हो जाएगा बॉम्बे जयश्री को। हाल ही में केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता चार परसेंट बढ़ाकर कितना कर दिया है? बयालीस परसेंट। हाल ही में अर्जेंटीना के लुइस कैफेरली कैफरेली को एबेल पुरस्कार 2023 मिला है, तो यह किस क्षेत्र में दिया जाता है? गणित के क्षेत्र में। कौन सा राज्य हाल ही में स्वास्थ्य का अधिकार बिल पारित करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो ये राजस्थान बन गया है। किस टीम के, किस देश के टिम पेन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है? तो ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। कि, किस देश के टिम पेन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है? तो ये आपका हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया के हैं ये। किस भाषा की प्रसिद्ध लेखिका शिव शंकरी को उनकी 2019 की आत्मकथा सूर्यवंशम के लिए 2022 का सरस्वती सम्मान दिया गया तो ये तमिल की थी। हाल ही में जारी 2023 की वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को 126वां स्थान मिला है। अंडर 21 समूह में पाक जलडमरू मध्य में सबसे तेज तैरने का रिकॉर्ड किसने बनाया है? संपन्ना रमेश सेलार ने बनाया है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 16 मार्च को। समान बौद्ध विरासत पर पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया तो नई दिल्ली में। हाल ही में कौन प्रथम भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी एयरफोर्स के सहायक रक्षा मंत्री बने हैं? तो ये रवि चौधरी हैं। भारत में अमेरिका के नए राजदूत एरिक एरिक गारेस्टी बने हैं। हाल ही में जारी सिपरी की 2023 की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश, हथियार आयातक तो ये भारत है। वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? आठवां। किस पुरुष क्रिकेटर को फरवरी के लिए? तो ये हो जाएगा हैरी ब्रुक को मिला था। वर्ष 2022 के व्यास सम्मान के लिए किसे चुना गया है? तो ये हो जाएगा डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी, ठीक है, डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को। अब आगे देखेंगे ऑस्कर अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है? सर्वश्रेष्ठ अभिनेता तो ये आपका हो जाएगा ब्रेंडन फ्रेजर को। 10 मार्च को सीआईएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो चौवनवा हो जाएगा। भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर कौन बनी है? तो ये शालिजा धामी बनी है। रेलवे ने कब तक शुद्ध शून्य ऊर्जा, सॉरी, शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन बनने का लक्ष्य रखा है? तो, तो इसका आंसर हो जाएगा 2030। हाल ही में किसने प्रित्जकर आर्किटेक्चर प्राइज 2023 जीता है? तो ये हो जाएगा sir David Chipperfield. BBC India sports women of the year 2022 जो है ये किसने जीता है? तो ये हो जाएगा मीराबाई चानू ने जीता है। नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये अनुपमा उपाध्याय ने जीता है। हेखानी झकालू जो है भारत के किस राज्य की पहली महिला विधायक बनी है? नागालैंड की। हाल ही में किस फुटबॉलर, किस महिला फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2022 पुरस्कार जीता है? तो ये एलेक्सिया पुटेलस ने। हाल ही में किस पुरुष फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2022 पुरस्कार जीता है? तो आपका हो जाएगा लियोनल मेसी ने। हाल ही में वर्ष 2022 की ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत को 132 देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो ये 40वां स्थान मिला है भारत को। ठीक है, 40वां। हाल ही में किस क्रिकेट ने ICC women T twenty world cup 2023 का खिताब जीता है? तो ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। सॉलन इंडिया ने दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो ये सचिन तेंदुलकर को नियुक्त किया है। नेक्स्ट देखेंगे, अच्छा नेक्स्ट है रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब जो है किसने जीता है? तो ये सौराष्ट्र ने जीता है। जातिगत भेदभाव पर प्रतिबंध लगाने वाला अमेरिका का पहला शहर जो है सिएटल बन गया है। पंचानवे अकादमी पुरस्कार में किस भारतीय फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र लघु फिल्म श्रेणी में ऑस्कर पुरस्कार जीता है? तो ये आपका हो जाएगा द एलिफेंट विस्पर्स ने जीता है। ठीक है, द एलिफेंट सी है इसका answer, the elephant whisper. Next है 8 मार्च 2023 को किस अभियान थीम के तहत अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया? तो ये इम्ब्रेस इक्विटी। किस बैंक ने अपनी पहली इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी की है? तो ये जारी किया है यस बैंक ने। एससीओ राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की बैठक जो है कहाँ आयोजित की गई? नई दिल्ली में। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाज का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। यह जय सिंह को नई दिल्ली में किस देश के दूतावास ने स्पेनिश हिंदी फुटबॉल शब्दकोश का लोकार्पण किया है? तो ये स्पेन ने। फ्लैगशिप प्रोग्राम पीएम श्री किस मंत्रालय की पहल है? तो ये शिक्षा मंत्रालय की। भारत के किस युवा खिलाड़ी ने वर्ल्ड यूथ वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता है? धनुष लोगानाथन ने जीता है। कोलकाता नाइट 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 राइडर्स ने किसे अपना अंतरिम कप्तान नियुक्त किया है? तो ये हो जाएगा नीतीश राणा को। सिलिकॉन वैली बैंक के सभी जमा और ऋण का जो है किस बैंक ने अधिग्रहण किया है? तो ये फर्स्ट सिटीजन बैंक ने। हाल ही में इसरो ने नेटवर्क एक्सेस एसोसिएटेड लिमिटेड के कितने सैटेलाइट को एक साथ लॉन्च किया है? तो ये हो जाएगा छत्तीस। महिला मुक्के महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में एक से अधिक स्वर्ण पदक जीतने वाली दूसरी दूसरी भारतीय कौन बनी है? तो ये निखत जरीन बनी है। वर्ष 2023 के लिए असम का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव से किसे सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर तपन सैकिया को सम्मानित किया गया है। महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये मुंबई इंडियंस ने जीता है। उत्तराखंड सरकार किस शहर में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करेगी? तो ये हल्द्वानी में करेगी। Online text editing platform Grammarly के सीईओ बने हैं तो ये बने हैं राहुल रॉय चौधरी। आर हाल ही में एशियाई हॉकी महासंघ ने किस देश के हॉकी महासंघ को बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन अवार्ड से सम्मानित किया है? तो ये भारत है। नेक्स्ट देखेंगे कौन सा देश ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बन गया है? तो ये मिस्र है। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। G twenty sustainable finance working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये उदयपुर में। कॉल बिफोर you dig ये जो है ऐप किसने लॉन्च किया है? नरेंद्र मोदी ने। सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स 2023 का टाइटल जो है किसने जीता है? सर्जियो पेरेज ने जीता है। कॉफ़ी हाउस कंपनी स्टारबक्स के सीईओ का पदभार किसने ग्रहण किया है? तो ये हो जाएगा लक्ष्मण नरसिम्हन ने। I S S I S S F विश्व कप निशानेबाजी जो है चैंपियनशिप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में किसने गोल्ड मेडल गोल्ड मेडल जीता है? तो ये हो जाएगा सरबजीत सिंह ने। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने किस भारतीय अमेरिकी अभिनेत्री को नेशनल ह्यूमैनिटी मेडल प्रदान किया है? तो ये मिंडी कलिंग को। ठीक है, वित्तीय संकट से जूझ रही Swiss bank Credit Suisse bank का अधिग्रहण जो है किसने किया है? तो ये यूबीएस ग्रुप ने किया है। किसने इंडियन वेल्स मास्टर का सिंगल्स टाइटल जीता है? ये हो जाएगा कार्लोस अल्काराज ने। एटीपी मास्टर 1000 का खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज जो खिलाड़ी बन गए हैं ये रोहन बोपन्ना बन गए हैं। किस देश ने हाल ही में राष्ट्रीय सिनेमा राजनीति जो है शुरू किया है? तो ये संयुक्त अरब अमीरात ने। पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क कितने राज्यों में स्थापित किए जाएंगे? सात राज्यों में। स्काई ट्रैक्स द्वारा जारी दुनिया के टॉप एयरो एयरपोर्ट्स जो हैं इसके लिस्ट लिस्ट में कौन सा एयरपोर्ट टॉप पर रहा है? तो ये सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट। नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति बने हैं, इसका कोई मतलब नहीं, राम सहाय प्रसाद यादव। नेक्स्ट है कौन सा बुक मुंबई इंडियंस का ऑफिशियल बैंकिंग, कौन सा जो बैंक है मुंबई इंडियंस का ऑफिशियल बैंकिंग पार्टनर बन गया है? तो ये बन गया है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने किस सुरक्षा बल में पूर्व अग्निवीरों के लिए 10 परसेंट का आरक्षण घोषित किया है? तो ये सीआईएसएफ में। इंटरनेशनल पब्लिकेशन सेंट्रल बैंकिंग ने किसे गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 से सम्मानित किया है? शक्तिकांत दास को। नए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट जीपीटी फोर को किसने लॉन्च किया है? तो ये ओपन एआई ने। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की पहली महिला लोको पायलट तो ये बने हैं सुरेखा यादव बनी है। भारत में किसे सी चेंजेस क्लाइमेट पहल का एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो ये श्रेया घोटावत को। नेक्स्ट देखेंगे किस कंपनी को हाल ही में आरबीआई की ओर से इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी का दर्जा दिया गया है? तो ये इरडा हो जाएगा। जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया गया है? ये नई दिल्ली में। पंचानवे ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी में किस मूवी के सॉन्ग नाटू नाटू को ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी का अवार्ड मिला है? तो ये आर आर को, आर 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 को। भारत ने किस देश के साथ अनुसंधान प्रौद्योगिकी और नवाचार सहयोग पर एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो मैक्सिको हो जाएगा। ऑस्कर अवार्ड 2023 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किस अभिनेत्री को मिला है? मिशेल यो को। अमेरिका की कौन सी बैंक ने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया है? तो ये Silicon Valley Bank. PM Modi ने किस राज्य में विश्व के सबसे लंबे railway platform Hubli railway platform का उद्घाटन किया है? कर्नाटक में। ये पंद्रह सात मीटर लंबा है। नेक्स्ट देखेंगे संतोष ट्रॉफी के छिहत्तरवा जो संस्करण हो इसका खिताब जो है किसने जीता है? तो ये हो जाएगा कर्नाटक ने। शेष भारत ने किसे हराकर प्रतिष्ठित ईरानी कप जीता है? तो ये मध्य प्रदेश को।
नौसेना कमांडरों के सम्मेलन 2023 के पहले संस्करण का आयोजन किस विमान वाहक पोत पर किया गया? तो ये आईएनएस विक्रांत पे। हाल ही में भारत के इक्यासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो ये सयांतन दास। विश्व वन जीव दिवस जो है 2023 का थीम क्या रहा? तो इसका थीम था partnership for wild life conservation. किस खिलाड़ी ने एएफआई राष्ट्रीय थ्रो प्रतियोगिता के मेंस शॉट पुट इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है? तो ये तेजिंदर पाल सिंह तूर ने जीता है। एक्सरसाइज डस्टलिक जो है 2023 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य हुआ है? तो ये हुआ है उज्बेकिस्तान के साथ। Bipin the man who the man behind the uniform पुस्तक के जो लेखक हैं ये रचना विश्वास रावत हैं। एशियाई शतरंज महासंघ ने किसे प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया है? डी गुकेश को। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वित्तीय संकट से जूझ रहे श्रीलंका को कितने बिलियन डॉलर का बेल आउट पैकेज दिया है? तो ये आपका हो जाएगा तीन बिलियन का। नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप का महिला एकल का खिताब किसने जीता है? अनुपमा उपाध्याय। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने किसे अपना साइंस चीफ नियुक्त किया है? तो ये निकोला फॉक्स को। किसे स्कॉटिश नेशनल पार्टी के अगले नेता के रूप में नियुक्त किया गया है? Humza Yousaf. Indian men's hockey team के नया कोच जो है किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हो जाएगा क्रेग फुल्टन। केंद्रीय कृषि मंत्री ने किस शहर में एग्री यूनिफेस्ट का उद्घाटन किया है? तो ये है बेंगलुरु। हाल ही में केंद्र सरकार ने कितने H T T forty basic trainer aircraft की खरीद को मंजूरी दी है? तो ये सत्तर। हाल ही में खमी सॉरी समीर खाखर का निधन हो गया, तो ये क्या थे? अभिनय के क्षेत्र से संबंधित है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 का थीम था global science for global wellbeing. क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट कौन बन गया है? तो ये केरल हाईकोर्ट बन गया है। यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो ये आपका हो जाएगा आयुष्मान खुराना को। शतरंज में भारत के अस्सीवें जो बने थे ये बने थे विघ्नेश एन आर। किसे अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को। नेक्स्ट देखेंगे किस राज्य में उत्तर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जा रहा है? तो ये हरियाणा हो जाएगा। भारत का पहला एग्री चैटबॉट अम्मा क्रूसाई कहाँ लॉन्च किया गया है? तो ये उड़ीसा हो जाएगा। नीति आयोग के सीईओ बने हैं तो ये सा ये बने हैं वी वी आर सुब्रमण्यम. हाल ही में किस रूस ने किस देश के साथ न्यू स्टार्ट नामक संधि को तोड़ दिया था? तो ये अमेरिका के साथ। दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को बेस्ट फिल्म का पुरस्कार दिया है? तो ये द कश्मीर फाइल को। रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब किस क्रिकेट टीम ने जीता है? तो ये हो जाएगा सौराष्ट्र। वाप्टा अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है? ऑस्टिन बटलर को। भारतीय थल सेना का अगला उप प्रमुख नियुक्त किया गया तो ये एम वी सुचिंद्र कुमार को नियुक्त किया गया। देखिए तो इस तरह आपके 812 जो MCQ है ये कंप्लीट हो गए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।